Hi everyone and welcome back to Apni Kaksha. और आज की इस वीडियो में हम Differential Equation स्टार्ट करेंगे। इसके JEE Mains के previous year क्वेश्चंस जो आ, जो कि आ रखे हैं 2019 और 2020 में। टोटल 32 पेपर्स थे यार, तो उन उन सारे पेपर्स के जितने भी मैथ्स के क्वेश्चंस हो गए हम तुम्हें सारे सॉल्व करके दिखाने वाले हैं ढंग से। और उनके जितने भी मैथ्स के क्वेश्चंस हैं ना, वो हम चैप्टर वाइज कवर कर रहे हैं। तो अभी तक हमारा यार limits, continuity and differenti-, differentiability, differentiation, AOD का Part1 क्योंकि बड़ा चैप्टर है, एओडी का Part 2 वो हो चुका है कवर। फिर तुम्हारा इंटीग्रेशन कवर हो चुका है इंडेफिनेट, फिर दो तुम्हारे डेफिनेट इंटीग्रेशन कवर हो चुके हैं, एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन भी हो चुका है। तो ये तुम्हारी वीडियो है कौन सी, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ये तुम्हारी कौन सी है यार, 10वीं वीडियो है जो कि है Differential Equation, जिसका भी Part1 है। ये एक और वीडियो आएगी क्योंकि बड़ा चैप्टर है थोड़ा। तो शुरू करते हैं यार बिना किसी देरी के क्वेश्चन नंबर 1 से। अपने मुझे दे रखा है y is equal to y x, basically y हमारा फंक्शन है of x। It is the solution of the differential equation 2 plus sin x y plus 1 dy by dx equal to minus cos x। अब दे रखा है y 0 1 है, y पाई अगर a है तो मुझे निकालना है d, और dy by dx at x equal to pi b है मेरा, तो मुझे a comma b निकालना है। काफ़ी यार बहुत सिंपल क्वेश्चन है यार ये, ये सीधा वेरिएबल सेपरेबल है। तो तुम क्या कर सकते हो, मैं डायरेक्ट लिख के दिखा रहा हूँ तुम्हें। dy upon y plus one ले रहा हूँ मैं यहाँ पे, इज इक्वल टू कितना, minus cos x d x upon two plus sine x, ठीक है। बेसिक वेरिएबल इंटीग्रेशन थी, वेरिएबल सेपरेबल। इसकी इंटीग्रेशन कितनी होती है तुम्हारी यार, लॉग वाई प्लस वन के बराबर। और दूसरे की इंटीग्रेशन क्या होगी, ओरली करके देखते हैं। अगर मैं टू प्लस साइन एक्स को टी पुट कर दूँ तो कॉस एक्स डी एक्स मेरा बन जाएगा डी टी, तो जो इंटीग्रेशन है वो बन जाएगी d t by t minus में, तो आंसर आ गया माइनस लॉग टी। कितना, माइनस लॉग टी, टी की जगह लिख दो टू प्लस साइन एक्स। यार इतनी तुम्हारी स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए मैथ्स अगर तुम मेंस का दे रहे हो। अगर तुम्हें ना समझ आया हो तो मैं फिर से तुम्हें करके दिखा देता हूँ यार ये चीज़ साइड में। मैंने क्या किया है, मैंने साइन एक्स प्लस टू को टी पुट कर दिया है, तो इससे क्या हुआ, मेरा कॉस एक्स डी एक्स कितना बन गया यार, डी टी। तो जो इंटीग्रेशन थी वो बन गई minus d t by t. इसका आंसर कितना आता है मेरा, लॉग टी, और टी की जगह वापस से डाल दिया साइन टू एक्स, ठीक है। तो ये मैंने इसमें किया था ताकि आंसर मेरा आ गया कुछ ऐसा, ठीक है। अब इसको सॉल्व करते हैं यार, ये प्लस सी भी आएगा एक मेरा, ठीक है। तो यहाँ एक कॉन्स्टेंट लिख दो, तो इन दोनों लॉग को ऐड कर दो, तो मेरे पास कितना बचा यार, log e y plus one multiplied by two plus sine x. इसकी वैल्यू किसके बराबर है, इसकी वैल्यू है सी के बराबर। तो मैं कह सकता हूँ यार y plus one into two plus sine x की वैल्यू मेरी किसके बराबर है यार, इसकी value e raise to power c which is a constant in itself. तो इसका मतलब इसकी वैल्यू समझ लो कोई के कांस्टेंट है उसके बराबर है। अब मुझे के की वैल्यू निकालनी है, कैसे निकालूंगा, मुझे दे रखा है वाई जीरो की वैल्यू 1 है, तो एक्स की जगह जीरो डालो, वाई की जगह 1 डालो, ठीक है। तो मैंने वाई की जगह 1 डाला तो वन प्लस वन, एक्स की जगह जीरो डाला तो कितना आया, टू प्लस साइन जीरो होता है जीरो। इसकी वैल्यू हमारी के के बराबर है, one plus one into two four, तो के आ गया हमारा किसके बराबर यार, 4 के बराबर, राइट। तो मेरा जो फंक्शन है फाइनली वो कितना बना, y plus one into two plus sine x की वैल्यू है मेरी कितनी, 4 के बराबर। इसको अगर y के टर्म्स में लिखने की कोशिश करूं तो y plus one की वैल्यू है 4 अपॉन टू प्लस साइन x. इसको ढंग से लिखते हैं यार, कितना, टू प्लस साइन एक्स के बराबर है।
और अगर पूरा फंक्शन ही लिखूँ मैं सिर्फ वाई के टर्म्स में तो मेरा वाई आ जाता है यहाँ से four divided by what, two plus sine x minus one. तो ये फाइनली मुझे वाई एज वाई एक्स मिल गया, ठीक है। अब मुझे क्या निकालना है, मुझे दे रखा है कि वाई एट पाई की वैल्यू ए के बराबर है। वाई एट पाई की वैल्यू किसके बराबर है, ए के बराबर दे रखी है मुझे। तो क्या करो, यहाँ पाई डाल दो, तुम्हें ए मिल जाएगा क्योंकि ए कॉमा बी तुम्हें चाहिए ना यार। और d y by d x at x is equal to pi मुझे बी के बराबर दे रखा है, तो मेरे को वो भी निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम ए की वैल्यू देखते हैं। अगर मैं डालता हूँ वाई एट पाई, तो वाई एट पाई की वैल्यू ए है, वाई एट पाई की वैल्यू यहाँ से कितनी होगी, four upon two plus sine pi होता है मेरा कितना, जीरो। तो ये basically four upon two minus one, तो यानी कि टू माइनस वन यानी कि कितना, वन। तो ए की वैल्यू मुझे कितनी मिल गई, वन के बराबर। तो एक वैल्यू तो मेरे को यहाँ से मिल गई। अब निकालना है बी। बी के लिए मुझे अपना वाई डैश निकालना पड़ेगा d y by d x. तुम बोलोगे यार ये तो पहले से नहीं दे रखा, ये देखो d y by d x तो हमें पहले से दे रखा है, इसको उधर ले जाओ, बट उसमें वाई भी है। हम ऐसा d y by d x निकालेंगे यहाँ से जिसमें सिर्फ एक्स आएगा, सच दैट हम वैल्यू डाल सके। तो निकालते हैं यार अपना d y by d x by differentiating this equation. तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी यार, माइनस फोर अपॉन कितना, वो तो कांस्टेंट है एक, टू प्लस साइन एक्स का whole square, one upon x की differentiation minus one upon x square into chain rule से साइन एक्स की डिफरेंशिएशन कितनी, कॉस एक्स, वन की जीरो। तो ये आ गया d y by d x. अब मुझे बताओ बेसिकली मेरा वाई डैश या फिर d y by d x at x is equal to pi, इसकी वैल्यू मुझे क्या दे रखी है, बी दे रखी होगी, राइट। तो एक्स की जगह पाई डाल दो, तो minus four upon again two plus sine pi होता है जीरो, इसका स्क्वायर है, इंटू कितना, कॉस एक्स। अब कॉस पाई कितना होता है यार, वो होता है माइनस वन, तो वो भी डाल देंगे, तो इसकी जगह लिख दो कितना, माइनस वन पहले से ही। तो ऊपर क्या आ गया, minus four into minus one कितना, फोर अपॉन टू का स्क्वायर कितना, फोर, तो यानी कि आंसर इसका भी कितना आ गया, वन। तो मेरा जो आंसर बी है, B is the correct answer. हमारा ये भी जो वाई डैश बी पाई था ये था बी के बराबर। अब करते हैं यार अपना अगला क्वेश्चन जो कि मुझे दे रखा है, in if a curve y is equal to f x passing through the point one comma two, is the solution of the differential equation two x square d y is equal to two x plus y square, जो भी दे रखा है। तो मुझसे एच एफ ऑफ वाई पूछा है, बेसिकली मुझे इसको सॉल्व करके देखना पड़ेगा। मुझे क्या दे रखा है, two x square d y is equal to, वहाँ से कुछ कॉमन ले सकते हैं हम, two x y plus y square, नहीं यार कॉमन तो नहीं ले सकते, तो लिख दो two x y plus y square कितना, डी एक्स। अब एक चीज़ यार ढंग से देखो, अगर मैं d y by d x लूँ तो उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, two x y plus y square divided by two x square. क्या ये तुम्हें थोड़ा होमोजीनियस टाइप का नहीं लग रहा? इसकी डिग्री कितनी है वन, इसकी डिग्री वन कितनी है वन, तो इस पूरे की डिग्री है टू, इसकी भी टू है, तो टू प्लस टू कितना हमारा टू रहेगा, डिग्री की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो न्यूमरेटर की डिग्री टू है, डिनोमिनेटर की भी टू है, तो हम इसको क्या कह सकते हैं कि होमोजीनियस फंक्शन है, बिल्कुल ठीक है। तो इस केस में हम करते हैं सब्सटीट्यूशन अपनी y is equal to m x such that हमारा जो d y by d x है वो याद रखना हमेशा बनता है m plus x d m by d x. Basically मैंने कुछ नहीं लिखा है यहाँ, प्रोडक्ट रूल लगा दिया एम इंटू इसके डिफरेंशिएशन, एक्स इंटू इसके डिफरेंशिएशन, ठीक है। तो हर जगह क्या डाल दो, वाई की जगह एम एक्स डाल दो, तो तुम्हें आंसर कितना मिल जाएगा, लेफ्ट हैंड साइड में m plus x d m by d x मैं इसकी बात कर रहा हूँ, मैंने ये वन को ट्रांसफॉर्म किया है और राइट हैंड साइड में कितना आ जाएगा, वाई की जगह एम एक्स डाला है तो टू एक्स एम एक्स, तो two m x square plus m square x square divided by कितना, टू एक्स स्क्वायर। तुम देख सकते हो यहाँ से एक्स स्क्वायर कट जाएगा, वही तो हमारा पर्पस था। ऊपर बचा two m plus m square upon two, minus m कर दो यार, इस एम को उस साइड ले जाओ। अब हमारा क्या बचा यार, x d m by d x की कितनी वैल्यू आ गई है, देखते हैं इसको। तो two m plus m square L C M लिया तो वापस माइनस टू एम, बहुत सही, तो नीचे आ गया मेरा सिर्फ टू, राइट। तो इसको फिर से सॉल्व करते हैं, अब तो क्वेश्चन सॉल्व होने वाला है। X d m by d x, ठीक है, इज इक्वल टू क्या, एम एम कट गया, तो यहाँ से आया m square divided by two. अब सारी एम की चीज़ डी एम के साथ ले जाओ और डी एक्स और एक्स को उस साइड ले जाओ, तो तुम्हारे पास क्या बचेगा, यहाँ से आ जाएगा कितना, d m upon m square की इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन भी साथ साथ कर देते हैं, वहाँ डी एक्स बाई एक्स चले गया, वहाँ भी इंटीग्रेट कर दो, और हाफ भी था तो हाफ को या तो इधर रख लो इधर रख लो, एक ही बात है यार, तुम हाफ को उस, उस साइड लेकर जा सकते हो वैसे तो टू बाई एम स्क्वायर करके। तो वन बाई एम स्क्वायर की इंटीग्रेशन होती है माइनस वन अपॉन एम, तो ये आ गया minus two upon m is equal to, यहाँ कितना आ गया यार मेरा log x plus c, log c x भी लिख सकते हैं वैसे तो, राइट। अब ऑप्शंस देखते हैं, ऑप्शन में, अच्छा ऑप्शन में तो सीधा एफ ऑफ हाफ पूछा है। एम की जगह वापस से क्या डाल दो यार, अगर मेरा वाई एम एक्स था तो एम की वैल्यू हो गई वाई अपॉन एक्स, क्योंकि बैक सब्स्टिट्यूशन इज नेसेसरी, ठीक है। तो कितना आ गया minus two x upon y की वैल्यू कितनी है, लॉग के एक्स लिख रहा हूँ मैं, मतलब इस सी को भी इसके अंदर ही लेकर जा रहा हूँ। तो मेरा क्या आ गया यार यहाँ से, वैसे प्लस सी भी कर सकते हैं, वाई को उधर ले जाओ तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई यार मेरी, minus two x divided by log of k x, right, या फिर लॉग एक्स प्लस सी भी लिख सकते हो। एक अब मुझे क्या दे रखी है स्टेटमेंट यार कि एफ ऑफ हाफ ये पूछा है, देखो वन टू से पास कर रहा है ये वन कॉमा टू से, इसका मतलब अगर मैं एक्स को पुट करूँ वन तो वाई उस पर वन आएगा मेरा, तो one comma one is the point, one comma two था या वन था, टू था, ठीक है। तो वाई की जगह क्या डाल दो तुम, टू और एक्स की जगह वन, तो माइनस टू अपॉन कितना लॉग ऑफ के, ठीक है, क्योंकि एक्स की जगह वन डाला है, टू और टू को काट दो तो मेरा लॉग के की वैल्यू कितनी आ गई यार, लॉग के आ गया माइनस वन, तो के की वैल्यू निकल सकती है यहाँ से, हाँ के आ गया मेरा e raise to power minus one, यानी कि k is equal to one upon e. तो ये आ गया यार मेरी एक इंपॉर्टेंट चीज़, किसकी, के की वैल्यू, ठीक है। अब बस हमें क्या निकालना था, एफ ऑफ हाफ, तो इधर से देखो यार इस इक्वेशन से मुझे निकालना है वाई ऑफ हाफ, तो वाई ऑफ हाफ का मतलब एक्स की जगह हाफ डाल दो, तो माइनस टू इंटू एक्स की जगह वन बाई टू, डिनोमिनेटर में कितना था लॉग ऑफ के की जगह क्या लिखूंगा मैं, वन बाई ई, राइट। और दूसरी चीज़ क्या है, एक्स की जगह क्या लिखा था मैंने, वन बाई टू, तो ये चीज़ हमें सॉल्व करनी है। तो कितनी आई आ रही है, ऊपर तो माइनस वन रह गया, नीचे क्या रह गया, log one upon two e, तो वन अपॉन टू ई को लिख सकता हूँ two e raise to power minus one, इस माइनस वन को मैं जंप करके ला सकता हूँ इधर minus one, minus one minus one काट सकता हूँ, तो मेरा ऊपर बच गया सिर्फ वन और नीचे कितना आ गया लॉग ऑफ टू ई। तो ये आंसर है, ऐसा दे रखा कहीं one upon log two e, नहीं, बट ये आंसर सही है मेरा। क्यों? क्योंकि मैं लॉग टू ई को क्या लिख सकता हूँ यार, वन अपॉन, यहाँ देखो इसको मैं लिख सकता हूँ log a into log b, मतलब लॉग ए इंटू बी कितना होता है लॉग ए, यानी कि log two plus log e, और लॉग ई क्या होता है वन, तो आंसर आ गया one upon one plus log two, C is the correct answer. बढ़ते यार अपने थर्ड क्वेश्चन की तरफ, सॉल्व करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर थ्री। अब the solution curve of the differential equation one plus e raise to power minus x into one plus y square d y by d x equal to y square which passes through the point zero comma one. काफ़ी ज़्यादा सिंपल यार, ये तो बेसिक वेरिएबल सेपरेबल मेरे को यहीं से दिख रहा है। तो तुम मैं डायरेक्टली क्या लिख रहा हूँ यार, मैं लिख सकता हूँ कितना डी वाई, इसके साथ क्या है सबसे पहले देखते हैं one plus y square upon y square d y, इस साइड लिख लो और डी एक्स को उस साइड ले जाओ, यानी कि डी एक्स डिवाइडेड बाय कितना यार हमारा आ जाएगा one plus e raise to power minus x. दोनों साइड इंटीग्रेशन लगा दो, बहुत सिंपल इंटीग्रेशन है यार इसकी। ये कितना बचा one plus one upon y square, दोनों की इंटीग्रेशन बहुत सिंपल। और उस साइड इस चीज़ को तुम लिख सकते हो one upon e x, LCM लोगे तो इधर इतना आ जाएगा तुम्हारा e x d x upon one plus e x. I guess इतना तो तुम्हें पता होना चाहिए। अब क्या करो यार, बहुत simple, e x plus one को अगर तुम टी पुट करते हो तो तुम्हारे पास अपने आप ही ई एक्स डी एक्स कितना बन जाएगा, डी टी बन जाएगा। इंटीग्रेशन बन जाएगी d t divided by t, इसकी इंटीग्रेशन होती है लॉग टी यानी कि log one plus e x. I guess यार इतनी स्पीड ज़्यादा लग रही है क्या तुम्हें बताओ यार <laughs> कमेंट में बताना अगर ज़्यादा लग रही हो तो। वन की integration y, one upon y square की integration one upon y minus में इज इक्वल टू कितना log of one plus e x plus a constant of course. अब मुझे दे रखा है ये जीरो कॉमा वन से पास करता है, यानी कि एक्स को जीरो डालो वाई को वन डालो, तो आ गया one minus one is equal to, यहाँ तो जीरो आ गया, एक्स को जीरो डाले तो log one plus e raised power zero क्या होता है वन, तो लॉग वन प्लस वन यानी कि टू प्लस अ कॉन्स्टेंट, ये और ये कट गया तो सी की वैल्यू कितनी आ गई यार minus log two, C is equal to minus log two, right. तो मेरा जो कर्व है बेसिकली वो कितना बन गया यार, यहाँ से देख सकते हैं हम y minus one upon y की वैल्यू कितनी है log of one plus e x, ठीक है। फिर कितना यार मेरा यहाँ पे प्लस सी, सी की जगह लिखोगे माइनस लॉग टू। अब एक चीज़ करना यार, log a minus log b को तुम लिख सकते हो लॉग ए बाय बी, तो ये कितना बचा यार, यहाँ तो आ गया लॉग ए बाय बी, ठीक है। और वहाँ कितना तुम लिख सकते हो y square minus one divided by y, ठीक है। अब एक काम करो, इस वाई को उस साइड ले जाओ या तो, तो तुम्हारे पास कितना बचेगा, इधर देखते हैं यार हम, तो यहाँ से आ जाएगा y square minus one is equal to y times log of one plus e x divided by two, और उस वन को भी उस साइड लेकर जा सकते हो तो प्लस वन में आ जाएगा तुम्हारा। तो ऐसा कोई ऑप्शन दे रखा है यार वन प्लस में, हाँ ये रहा, ये देखो y square is equal to one plus, मैं क्या कर रहा हूँ यार इस वन को भी उस साइड ले ही जाते हैं, मैं ये कह रहा हूँ, ठीक है। तो हमारा कितना आया y square is equal to one plus y times log one plus e raised power minus x upon two. E raised power minus x क्यों आएगा यार, e raised to power plus x आएगा ना, ये सही आंसर है। देखो डी करेक्ट है, मैं इसको टिक मारने वाला था, e raised to power plus x को पुट किया हमने टी, गलती मत करना, ठीक है। तो D is the correct answer not A.
अब सॉल्व करते हैं अपना question number four. If x cube d y plus x y d x is equal to x square d y plus two y d x, फिर मुझे दे रखा है वाई टू की वैल्यू ई है और वाई फोर की वैल्यू मुझसे पूछी गई है। ये भी यार सिंपल सी इंटीग्रेशन होने वाली है। क्या करो, डी वाई को इकट्ठा कर दो, डी एक्स को इकट्ठा कर दो, तुम्हारे पास कितना बचेगा। या फिर उससे भी सिंपल तुम कुछ कॉमन ले सकते हो, या तो कुछ दिख रहा है कॉमन के लिए नहीं, एक काम करो डी वाई को इकट्ठा करो तो कितना आ जाएगा x cube minus x square into कितना डी वाई, और उस साइड तुम डी एक्स को इकट्ठा कर दो तो कितना यार वहाँ से है टू वाई माइनस, ठीक है, एक्स वाई, कितना आ गया तुम्हारा डी एक्स, ये भी ठीक है। फिर क्या करो, यहाँ तुम लिख सकते हो इस चीज़ को कितना x cube minus x square into d y, variable separable ही बनने वाला है ये, वाई को कॉमन लोगे तो two minus x d x. बढ़िया यार, ये तो सॉल्व हो ही जाएगा मेरा। कैसे, तुम कर सकते हो d y divided by y, इस साइड ये आ गया, इंटीग्रेट भी कर ही देंगे, is equal to two minus x d x upon x cube minus x square. अब लगा दो दोनों साइड इंटीग्रेशन। तो हमारा टास्क क्या है यार, हमारा task is to solve this very simple integration. I don't think इसमें ज़्यादा टाइम लगेगा, ये तो काफ़ी सेल्फ एक्सप्लेनेटरी चीज़ है। ये आ जाएगा लॉग वाई, तो यहाँ आ गया यार हमारा लॉग वाई। इसकी इंटीग्रेशन यार कैसे करेंगे, इसको एक बार देखते हैं अलग से। यहाँ पे इसको मैं लिख सकता हूँ टू माइनस एक्स, अंदर की चीज़ को देख रहा हूँ सिर्फ इंटीग्रेशन की, into x square x minus one. अब इसको ना हम पार्शियल फ्रैक्शन में रिजॉल्व करने वाले हैं। पहले ये देखो ऊपर की डिग्री कितनी है वन, नीचे की डिग्री है थ्री, तो डेफिनेटली पार्शियल फ्रैक्शन लगा सकते हैं। तो मेरा आंसर क्या आएगा यार, ए अपॉन एक्स, ठीक है, plus b upon x square plus c upon x minus one. I guess ये चीज़ तुम्हें पता होनी चाहिए, जब रिपीटेड होती है, जैसे एक्स क्यूब अगर है तो एक होगा a upon x, b upon x square और सी अपॉन एक्स क्यूब। यहाँ ये बी एक्स प्लस सी नहीं आएगा, मैं जानता हूँ ये क्वाड्रेटिक है, बट क्योंकि सिर्फ एक्स स्क्वायर है तो सिर्फ बी आएगा। तो यार इसको करते हैं यार, अब सॉल्व करते हैं। तो तुम्हें एक बात पता होनी चाहिए कि ए इंटू कितना, ए में सिर्फ एक्स डालो, एक्स माइनस वन, ठीक है, प्लस अगर मैं डालता हूँ बी में कितना डालूंगा, एक्स माइनस वन, और सी में डालूंगा यार एक्स स्क्वायर, तो मुझे आंसर मिलेगा टू माइनस एक्स। मैं न्यूमरेटर्स को कंपेयर कर रहा हूँ अपना एलसीएम लेने के बाद। तो क्या करो, बहुत सिंपल है। सबसे पहला क्या यार, सबसे पहले यहाँ कर दो put x is equal to कितना यार, put x is equal to zero. तो तुम्हें क्या आंसर मिलेगा यार, यहाँ से, यहाँ से आंसर मिल जाएगा एक्स को जीरो डालो तो two is equal to zero होने से ये कट जाएगा और ये कट जाएगा, सो ये बचेगा माइनस बी। तो two is equal to minus b, जो कि मेरे को देता है बी की वैल्यू माइनस टू के बराबर, ठीक है, एक वैल्यू मिल गई, बहुत सिंपल। अब करो यार दूसरी वैल्यू के लिए put x is equal to one कर रहा हूँ मैं, क्यों, क्योंकि वन करने से ये कट जाएगा मेरा और ये कट जाएगा, सी की वैल्यू मिल जाएगी। तो वन पुट करते हैं तो यहाँ से टू माइनस वन कितना, one is equal to c, ठीक है, तो यहाँ से मेरे को सी की वैल्यू भी मिल गई वन, बहुत ज़्यादा बढ़िया। किसकी वैल्यू बची है यार मेरी, मेरी ए की वैल्यू बची है। पर यार मैं वन तो पुट कर चुका हूँ और जीरो भी, मैं ऐसी कौन सी वैल्यू पुट करूँ एक्स की, क्योंकि अगर वन पुट करूँगा तो ये और ये कट जाएगा, जीरो पुट करूँगा तो ये और ये कट जाएगा, तो और कोई वैल्यू होगी, कोई भी वैल्यू पुट कर दो, मतलब वन के अलावा तुम माइनस वन, मतलब एक्स की कोई भी वैल्यू पुट करोगे तो ये चीज़ तो ट्रू होगी ना, तो एक रिलेशन मिलेगा ए बी सी में, और हमारे पास ए और कितना बी और सी तो है ही, सिर्फ ए निकालना है। यार क्या करो, इसको पुट कर दो या तो टू पुट कर दो ताकि ये ज़ीरो बन जाए, या फिर वन भी पुट कर सकते हो, तुम्हारी मर्जी है वैसे तो, वन तो कर ही चुके हैं पुट, सॉरी वन नहीं कर सकते और जीरो नहीं कर सकते, कोई भी और नंबर तुम पुट कर सकते हो एक्स को। मैं पुट कर रहा हूँ टू, तो यहाँ लिखता हूँ मैं put x is equal to two, तो लेफ्ट हैंड साइड कितनी हो जाएगी मेरी यार, ये चीज़ तो बन जाएगी मेरी कितनी, zero, two minus two zero is equal to a times two into two minus one one, तो टू ए प्लस बी की जगह तुम पहले से लिख लो माइनस टू, क्योंकि बी माइनस टू है, एक्स माइनस वन, एक्स की जगह डाला है टू, तो टू माइनस वन कितना वन, प्लस फोर सी आ जाएगा मेरा यहाँ पे, और सी की जगह वापस से कितना लिख दो वन, तो ये आ गया सिर्फ। तो मेरा बच्चा यार zero is equal to two a minus two plus four, तो ये चीज़ बन गई मेरी कितनी प्लस टू, तो two a plus two is equal to zero, two a is equal to minus two, a की वैल्यू भी कितनी आ गई मेरी माइनस वन के बराबर। मेरी जो इंटीग्रेशन है यार वो कितनी बन जाएगी, जो ये वाली इंटीग्रेशन थी इसको थोड़ा इधर लाते हैं अपनी इंटीग्रेशन को, ये इंटीग्रेशन मेरी कितनी बन जाएगी यहाँ पे, इसको मैं लिख सकता हूँ ए अपॉन एक्स, ए की वैल्यू कितनी तो minus one upon x, b की वैल्यू कितनी है minus two upon x square और सी की वैल्यू वन है, तो plus one upon x minus one. अब इन तीनों की इंटीग्रेशन बेहद सिंपल होती है यार, ये तो ऑलरेडी लॉग में ही आएगी ये सारी चीज़ें, तो log y is equal to this plus c लिख सकते हो तुम, ठीक है। तो इसकी इंटीग्रेशन कितनी, एक तो यहाँ आ जाएगा माइनस लॉग एक्स, फिर plus two divided by x, फिर plus log of x minus one, कितना यार log of x minus one, ठीक है, प्लस एक कांस्टेंट, और यहाँ ऑलरेडी मेरे पास लॉग वाई तो है ही, तुम जानते हो। अब यार मुझे कांस्टेंट एलिमिनेट करना है और शायद वाई फोर निकालना है, मुझे दे रखा है वाई टू की वैल्यू मेरी ई के बराबर है, तो क्या करो यार, अगर मैं एक्स को टू डालता हूँ तो वाई मेरा आ जाएगा कितना ई, यही दे रखा है ना, वाई टू मेरा ई के बराबर है, ठीक है। तो एक्स को टू पुट करते हैं तो यहाँ मेरी इसकी वैल्यू कितनी ई है, तो लॉग ऑफ ई, वाई की जगह ई और एक्स की जगह टू, तो यहाँ आ गया minus log two plus two upon two यानी कि one plus log two minus one यानी कि लॉग वन यानी कि जीरो प्लस कॉन्स्टेंट। तो मुझे अपने कॉन्स्टेंट की वैल्यू मिल जाएगी कितनी यार, इस चीज़ को उधर ले जाओ तुम अपने, तो कितना आ जाएगा यहाँ से log of e plus log of two minus one, इसकी वैल्यू हमारी सी के बराबर है। तो मैं क्या कितना लिख सकता हूँ यार, लॉग ऑफ इस लॉग वन को मैं एक और चीज़ लिख सकता हूँ लॉग ई, तो यहाँ ऑलरेडी हम चीज़ काट देते हैं ना, लॉग ई होता है मेरा वन, तो कट गया, तो सी की वैल्यू सिर्फ आ गई मेरी कितनी, बेसिक लॉग टू के बराबर, ठीक है। तो मेरा जो कर्व है वो कितना है, यहाँ दे रखा था लॉग ऑफ वाई, इसकी वैल्यू कितनी है यार लॉग एक्स माइनस में प्लस कितना यार मेरा two divided by x plus कितना यार मेरा log of x minus one, और कांस्टेंट की जगह क्या लिख दो तुम प्लस लॉग ऑफ टू। अब मुझसे पूछा है वाई एट फोर, तो एक्स की जगह फोर डालना है, तो यहाँ लिख देते हैं log y at x is equal to four, x की जगह फोर डालो तो minus log four plus two divided by four plus कितना आ जाएगा यहाँ लॉग एक्स की जगह फोर डाला है तो लॉग थ्री आएगा यहाँ पे, राइट, और वहाँ फिर से कितना आ जाएगा लॉग टू, तो log three plus लॉग टू, इसको सिंप्लीफाई करते हैं, log a plus log b minus log c, basically log a b हो जाएगा लॉग सिक्स बाई फोर, तो लॉग थ्री बाई टू, जल्दबाजी में कर रहा हूँ वैसे तो थोड़ा, प्लस वन बाई टू, ये कितना है मेरा यार लॉग वाई के बराबर है। तो मेरा सिर्फ क्या कहते हैं y कितना होगा, तुम लिख सकते हो y is equal to e raise to the power कितना log three by two plus one by two, यानी कि e raise to power one by two, e raise to power log three by two कितना होता है थ्री बाई टू, तो थ्री बाई टू कितना आ गया root e, three root e by two, ऐसा ऑप्शन दे रखा है, हाँ B is the correct answer. तो बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। अब मुझे दे रखा है y is equal to y x be the solution of the differential equation x into y dash minus y dash is equal to x square multiplied by x cos x plus sin x, जहाँ x ग्रेटर देन जीरो दे रखा है। फिर मुझे दे रखा है y एट पाई की वैल्यू भी मेरी पाई है, तो मुझसे पूछिए y double dash pi by two plus y of pi by two. तो कैसे करेंगे यार इसको, सबसे पहले तो सॉल्व कर ले करते हैं अपनी लीनियर Differential Equation को और y की वैल्यू निकालते हैं इन टर्म्स ऑफ x, ठीक है, और कांस्टेंट भी एलिमिनेट हो जाएगा कि कंडीशन दे रखी है। तो सॉल्व करते हैं यार, मुझे क्या दे रखा है x into d y by d x minus y is equal to x square, अंदर भी कुछ कुछ है यार मेरा क्या है x cos x plus sine x, right, सही है ये बात। अब क्या करो x को डिवाइड कर दो सबसे, तो तुम्हें अपनी लीनियर Differential Equation वाला फॉर्म मिल जाएगा जो कि होता है d y by d x plus minus one upon x into y, क्योंकि ये क्या है यार मेरा p times y is equal to q, और q क्या है सिर्फ x into x cos x plus sine x, सही है यार ये। अब सबसे पहले हम क्या निकालते हैं, हमें दे रखा है यार ये चीज़ होगी मेरी p, ये होगा q, तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर कैसे निकालते हैं यार मेरा, वो होता है e raise to power p d x, तो कितना हुआ e raise to power minus one by x d x, यानी कि कितना आ गया e raise to power minus log x, यानी कि कितना आ गया e raise to power log x raise to the power minus one, यानी कि x raise to power minus one, यानी कि वन अपॉन एक्स, ठीक है। तो मेरा सीधा सॉल्यूशन क्या होता है यार, solution is y into integrating factor, यानी कि y into one by x is equal to q times I F, यानी कि इंटीग्रेटिंग फैक्टर इंटू क्यू की इंटीग्रेशन, और क्यू कितना है हमारा एक्स इंटू, एक एक्स बच गया था ना हमारा वहाँ सिर्फ x into x cos x plus sine x की इंटीग्रेशन, राइट। यहाँ से एक्स और एक्स भी काट दो। अब मुझे बताओ यार x cos x plus sine x की इंटीग्रेशन हम कैसे करें, राइट, कैसे सॉल्व करें इस चीज़ को। तो तुम बाय पार्ट लगा सकते हो एक्स कॉस एक्स में, साइन एक्स को प्लीज़ अभी सॉल्व करने की तुम्हें ज़रूरत है ही नहीं वैसे तो, ऑल्दो इसमें बाय पार्ट आराम से लग जाएगा, बट एक चीज़ नोटिस करो यार, अगर मेरे पास मेरा फंक्शन होता, ये चीज़ तुम्हें तो थोड़ी थोड़ी ओरली आनी चाहिए, एक्स साइन एक्स होता, ठीक है, अगर मैं इसकी डिफ्रेंसिएशन करूँगा मुझे क्या मिलेगा, x into cos x plus sine x into one, यानी कि यही, तो यही सेम चीज़ नहीं मिल गई। तो इसका मतलब अगर इसकी डिफ्रेंसिएशन ये है तो इसकी इंटीग्रेशन ये हो गई, तो डायरेक्ट आंसर लिख दो एक्स साइन एक्स इसकी integration plus a constant is equal to y divided by x.
यहाँ से मेरे को क्या मिल गया, अपना मेन फंक्शन मिल गया जो कि है y is equal to, इसकी वैल्यू कितनी आ रही है मेरी यार, x times x square times sine x basically plus c x. अब मुझे ना एक कंडीशन दे रखी होगी डेफिनेटली, और वो कंडीशन क्या है यार मेरी, वो दे रखा है कि y ऑफ पाई की वैल्यू मेरी पाई के बराबर है। तो जगह डाल देते हैं यार, y ऑफ पाई मेरा कितना आएगा यहाँ से, तो ये आ गया pi square into sine pi कितना होता है zero plus c times pi, इसकी वैल्यू मुझे दे रखी है पाई के बराबर, तो ये तो कट गया, ये और ये कट गया, सी की वैल्यू मेरी यहाँ से आ गई वन। तो जो मेरा फंक्शन है वो कितना बना, y is equal to x square sine x plus x, ठीक है, ये मेरा फंक्शन है। अब मुझसे पूछा है, सबसे पहले तो क्या पूछा है, y of pi by two plus y double dash pi by two, तो दो बार डिफरेंशिएट भी करना पड़ेगा इसे, ठीक है। यहीं से निकाल देते हैं यार y पाई बाय टू की value as it is, sine pi by two one होता है तो सीधा आ गया pi square by four plus pi by two, right. तो y डैश कितना होगा यार, अगर मैं इसी इक्वेशन को डिफरेंशिएट करूं तो मेरे पास आ जाएगा एक्स स्क्वायर इंटू साइन की differentiation cos x plus two x into सिर्फ साइन एक्स लिख दो प्लस वन, ठीक है। और सीधा फिर अब y डबल डैश निकालो, y डैश तो चाहिए ही नहीं था मेरे को, y डबल डैश कितना आ जाएगा यार, x square into cos x की डिफरेंशिएशन साइन एक्स, कितनी minus sine x, sine x नहीं, प्लस यहाँ मैं लिखूंगा कितना two x into cos x plus two x sine x की differentiation two x into sine x की डिफरेंशिएशन होती है कॉस एक्स, ठीक है, प्लस अगर मैं सिर्फ टू साइन एक्स लिखूंगा एक्स की डिफरेंशिएशन होती है वन प्लस जीरो। अब इसी में अगर मैं निकालने की कोशिश करूं y double dash of pi by two ही मांगा था ना मेरे से, देखते हैं हाँ, तो साइन पाई बाय टू होता है कितना वन, तो minus pi square by four और कॉस पाई बाय टू होता है जीरो, तो ये चीज़ कट गई, plus cos pi by two फिर से कट गया, देखो ये टर्म और ये टर्म कट गई, plus two times sine pi by two होता है वन, तो सिर्फ ये आ गया। अगर मैं इस टर्म को और इस टर्म को ऐड करता हूँ तो तुम देख सकते हो ये और ये कैंसिल हो जाएगा, मेरा आंसर आ जाएगा कितना यार, सिर्फ pi by two plus two. तो pi by two plus two नाम का कोई ऑप्शन दे रखा है यार ऐसा, हाँ, B is the correct answer. तो बढ़ते यार अब अपने हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। मुझे दे रखा है question number six, the solution of the differential equation this this, इसकी वैल्यू कितनी होगी यार। कभी भी तुम्हें देखो हर जगह तुम्हें एक सेम चीज़ दिख रही होगी, y plus three x y plus three x, right, y plus three x ये कॉमन चीज़ दिख रही है। तो कभी भी कुछ ऐसा दे रखा हो ना a x plus b y plus c और हर जगह वो चीज़ है, तो उसको टी पुट करने में ही हमारी भलाई होती है। तो क्या करो यार, y प्लस थ्री एक्स की वैल्यू पुट कर दो। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा सिंपल है और एक्चुअली में बना के दे रखा है पूरा। तो इसकी डिफ्रेंसिएशन करो दोनों साइड्स, तो कितना आएगा d y by d x plus three, इसकी वैल्यू कितनी आ गई यार d t by d x. अब इस क्वेश्चन को ट्रांसफॉर्म कर लो यार, कितना सिंपल क्वेश्चन है यार। यहाँ देखो जरा d y by d x plus three भी दे रखा है जानबूझ के तुम्हें, तो ये d t by d x अपने आप बन गया। यहाँ लिख दो d t by d x minus ये चीज़ क्या है टी अपॉन लॉग टी, कितनी सिंपल इंटीग्रेशन है, उसको उस साइड ले जाओ जीरो के, तो कितना आ गया टी अपॉन लॉग टी। अब क्या कर दो यार, सिर्फ इंटीग्रेशन कर दो, बहुत ज़्यादा सिंपल है। और इधर देखो इस चीज़ को यार, काफ़ी ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन दे रखा है ये तो। सो ये बस ये दे रखा था तुम्हारा, जल्दी से चेक कर रहे थे ये। तो log t by t d t, इसकी इंटीग्रेशन कितनी हो गई डी एक्स, तो यहाँ कितना आ गया यार x प्लस सी, और यहाँ तुम अगर लॉग टी को पुट करोगे के तो तुम्हारे पास डी टी बाई टी बन जाएगा डी के, तो इंटीग्रेशन आ गई सिर्फ डी के बाई के, यानी कि लॉग के, यानी कि कितनी लॉग ऑफ लॉग टी। तो इसके आंसर कितना है यार मेरा log of log t, right, ये है इसका आंसर। अब टी की जगह वापस से तुम डालोगे y raise to power three x, तो कितना बचेगा यार मेरा, जहाँ सबसे पहले ई रेस टू पावर में ले जाते हैं, अगर इन्होंने ऑप्शन दे रखा है कहीं, वैसे दे तो रखा नहीं है, तो लॉग ऑफ लॉग टी है, कहीं दिख रहा है तुम्हें, या मैंने कहीं गलती कर दी यार, एक जगह मैंने गलती कर दी, लॉग ऑफ लॉग टी नहीं आएगा यहाँ आंसर, बहुत ही मेजर ब्लंडर मारा है मैंने यहाँ पे, इसलिए हमेशा वैसे लिखना ज़रूरी होता है, लिख लेते हैं। लॉग टी अगर मेरा के है तो one upon t d t मेरा डी के है, तो मेरी इंटीग्रेशन कितनी बन गई k times d k, d k by k नहीं था वो, तो आंसर आ गया के स्क्वायर बाय टू, यानी कि यहाँ आएगा लॉग टी का स्क्वायर डिवाइडेड बाय टू, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ थी। तो यहाँ से मेरी x की वैल्यू कितनी मिली यार, तुम देख सकते हो, तुम x को पुट कर सकते हो, कितना आ जाएगा x is equal to log of t की जगह तुम लिख सकते हो कितना y plus three x log e में, इसका square divided by two plus a constant, या फिर x माइनस में लेकर जा सकते थे तुम ये, और कांस्टेंट को तुम दूसरी साइड लेकर जा सकते हो, एक ही बात है यार, this minus this is equal to कोई नया कांस्टेंट। अब क्या ये इक्वेशन कहीं दे रखी है, x माइनस हाफ ऑफ इसका स्क्वायर, हाँ इज इक्वल टू सी, तो B is the correct answer. बढ़ते यार अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अब करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर सेवन। मुझे दे रखा है y is equal to y x is the solution of the differential equation five plus e raise to power x upon two plus y d y by d x plus e raise to power x is equal to zero satisfying y zero one. तो मुझसे पूछी है कि y ऑफ लॉग थर्टीन की वैल्यू क्या होगी। तो करते हैं यार इस क्वेश्चन को सॉल्व। बहुत सिंपल वेरिएबल सेपरेबल की इंटीग्रेशन है ये। मैं लिख सकता हूँ कितना five plus e raise to power x upon two plus y, और यहाँ लिखूंगा d y by d x, इसकी वैल्यू है minus e raise to power x के बराबर। अब सारी y की चीज़ें एक साथ रखो, जैसे d y upon two plus y, ठीक है, ये तो एक जगह आ गया, इसकी integration is equal to minus e x d x upon five plus e x, ये आ गई एक जगह। अब यार इसकी इंटीग्रेशन तो बहुत सिंपल है, ये आ गई कितनी log of two plus y, और इसकी इंटीग्रेशन भी यार बहुत वैसे तो सिंपल है। एक्चुअली मैंने एक गलती क्या कर दी, वो minus e raise to power x है, e raise to power minus x नहीं है, तो ये एक ब्लंडर होते होते बच गया मुझसे। अगर मैं इसको टी पुट कर दूं तो अपने आप ये डी टी बन जाएगा, नहीं बन जाएगा, तो d t by t is equal to log t, तो सीधा आंसर आ जाएगा मेरा minus log of five plus e raise to power x plus c, या फिर लॉग सी भी कह सकता हूँ। तो अब क्या करो, इस चीज़ को लेफ्ट हैंड साइड में ले जाओ और कर दो log a plus log b is equal to log a b, तो टू प्लस वाई इंटू कितना आ गया यार five plus e raise to power x, इसकी वैल्यू की कांस्टेंट के बराबर है, तो e raise to power c basically एक कांस्टेंट है, तो मैं लिख सकता हूँ two plus y multiplied by five plus e raise to power x की वैल्यू है एक कांस्टेंट। यहाँ से y की वैल्यू भी निकल जाएगी। अब मेरे को दे रखा है y ज़ीरो की वैल्यू है वन, तो पुट कर देते हैं, कांस्टेंट एलिमिनेट हो जाएगा। अगर मैं y की x की जगह जीरो डालूंगा तो y आ जाएगा वन, तो टू प्लस वन, x की जगह जीरो तो five plus one basically is equal to k। तो मेरे k की वैल्यू कितनी निकल गई यार, थ्री इंटू सिक्स यानी कि एटीन। तो मेरी इक्वेशन क्या बन गई यार, मेरी इक्वेशन है y plus two multiplied by e x plus five, इसकी वैल्यू है एटीन। अब अगर मुझसे पूछा है अगर x है लॉग थर्टीन तो y की वैल्यू कितनी होगी, तो करके देखते हैं यार। यहाँ बच गया मेरा सिर्फ कितना यार, y plus two is equal to eighteen upon five plus e x, तो five plus e raise to power x की जगह कितना है लॉग थर्टीन, लॉग ई थर्टीन, तो तुम्हें पता होगा a raise to power log a n कितना होता है एन, तो ये आ गया सिर्फ मेरा कितना यार eighteen upon five plus eighteen, eighteen नहीं थर्टीन, ठीक है, फाइव प्लस थर्टीन होता है एटीन, यानी कि आंसर आ गया वन। तो y की वैल्यू यहाँ से कितनी निकल गई, वन माइनस टू यानी कि माइनस वन। ऑप्शन दे रखा है यार, हाँ, D is the correct answer. तो बढ़ते हैं यार अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो सॉल्व करते हैं यार अपना क्वेश्चन नंबर एट। अब y is equal to y x be a solution of differential equation this. फिर मुझसे पूछा है कि x zero to pi by two में पहली बात तो y पाई बाई थ्री अगर जीरो के बराबर है तो y पाई बाई फोर की वैल्यू पूछी गई है। काफ़ी सिंपल है यार, सारी हमारी या तो देखो तीन टाइप्स की होती है, या तो वेरिएबल सेपरेबल दे देते हैं तुम्हें, या या फिर क्या दे देंगे होमोजीनियस दे देंगे, वही cbse वाले क्वेश्चन ही है, या फिर दे देंगे लीनियर Differential Equation. बस इससे ऊपर क्या ही देंगे यार तुम्हें, कुछ कुछ एक्स्ट्रा टाइप्स के देते हैं, जैसे एक आएगा अभी, एक बढ़िया क्वेश्चन है बस इसमें, ठीक है। सॉल्व करते हैं यार इसको, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं d y by d x plus कितना y times two sine x divided by cos x, यानी कि बेसिकली सिर्फ tan x लिख देता हूँ मैं सीधा यहाँ पे, cos x को डिवाइड किया है two tan x times y is equal to, उस साइड कितना था मेरे पास two sine x cos x, या राइट साइन टू एक्स यही होता है। अब मैंने cos x से डिवाइड कर दिया तो सिर्फ बचा टू साइन एक्स। तो मुझे बताओ यार मेरा p की वैल्यू कितनी है टू tan x, मेरे q की वैल्यू कितनी है यार टू साइन एक्स, मेरे इंटीग्रेटिंग फैक्टर I F की वैल्यू कितनी होती है यार e raise to power p d x, यानी कि e raise to power two into tan x d x. Tan x की इंटीग्रेशन कितनी होती है लॉग सेक एक्स, यानी कि e raise to power two times log sec x, यानी कि इस टू को तुम यहाँ ले जा सकते हो लॉग सेक स्क्वायर एक्स, और e raise to power log sec square x is equal to sec square x. तो मेरा I F आ गया सेक स्क्वायर एक्स। तो इक्वेशन क्या होती है यार मेरी, इक्वेशन होती है y into I F is equal to integration I F into Q times d x, right. तो सॉल्यूशन कितना आ गया मेरा यहाँ से, y times sec square x is equal to, यहाँ लिखोगे सेक्स स्क्वायर एक्स और क्यू की वैल्यू कितनी दे रखी है तुम्हें टू साइन एक्स, राइट। तो इसकी इंटीग्रेशन कैसे करें यार, अब ये भी काफ़ी ज़्यादा सिंपल है वैसे तो, दो तरीके करने के लिए तुम कुछ भी कर सकते हो। एक को तुम क्या कर सकते हो यार, ये देखो तुम इस चीज़ को लिख सकते हो, टू को बाहर निकालो, तुम लिख सकते हो sec x into sec x होता है वन अपॉन कॉज एक्स, तो two sine x upon cos x. एक काम तो तुम ये कर सकते हो। फिर ये चीज़ कट के कितना बन जाएगा यार, ये देखो यार, एक ये टू तो मैं ऑलरेडी बाहर ले ही चुका हूँ, तो तुम्हारे पास आ जाएगा sec x into tan x, और तुम्हें पता होगा सेक एक्स tan x की इंटीग्रेशन कितनी होती है यार, सिर्फ सेक एक्स, क्योंकि सेक एक्स की डिफरेंशिएशन ये होती थी। तो ये कितना आ गया यार टू सेक एक्स।
या फिर दूसरा तरीका क्या है, तुम इसको लिख सकते थे two sine x upon cos square x, फिर कॉस एक्स को टी पुट करो sine x d x d t, but ये ज़्यादा ईजी था जो मैंने करके दिखाया। इसकी वैल्यू कितनी है यार, वाई सेक्स स्क्वायर एक्स के बराबर प्लस अ कॉन्स्टेंट। तो तुम क्या कह सकते हो यहाँ से, मैं ये कह सकता हूँ वाई की वैल्यू कितनी आएगी, y is equal to वहाँ से x square x multiply divide कर दो, तो मतलब मल्टीप्लाई कर दो, तो बेसिकली आ गया टू कॉज एक्स, ठीक है, मतलब दोनों साइड डिवाइड किया, plus c cos square x, ठीक है। तो इस बात में भी कोई डाउट नहीं है, सी की जगह दूसरा वेरिएबल रखते हैं, कॉज में कंफ्यूज ना हो, तो c cos square x, right, k cos square x. अब के को एलिमिनेट करना है, मुझे एक चीज़ दे रखी है y pi by three zero है, तो करके देखते हैं यार मेरा जो है वाई पाई बाई थ्री उसकी वैल्यू कितनी आएगी। यहाँ करते हैं y pi by three, y of pi by three की वैल्यू कितनी है, two cos pi by three, cos sixty होता है वन बाई टू, यहाँ अगेन यार के कॉस सिक्सटी होता है वन बाई टू, तो वन बाई फोर, इसकी वैल्यू है जीरो, तो ये तो आ गया वन, तो one plus k by four is equal to zero. यहाँ से मैं कह सकता हूँ k by four is equal to minus one और k is equal to minus four. तो मुझे अपना प्रॉपर फंक्शन क्या मिल गया, y is equal to two cos x minus four cos square x, right. मुझसे पूछा गया है पाई बाय फोर की वैल्यू, तो बस x की जगह पाई बाय फोर डाल दो, बहुत ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन बन जाएगा। Y at pi by four की कितनी वैल्यू होगी, x की जगह पाई बाय फोर, तो two by root two minus four by two, root two का स्क्वायर, तो बेसिकली कितना आ गया, ऊपर आ गया रूट टू माइनस टू। क्या ऐसा ऑप्शन दे रखा है यार तुम्हें कहीं भी? देखते हैं इसको, रूट टू माइनस टू, हाँ, तो जो हमारा बी है, B is the correct answer. बढ़ते हैं यार अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अब सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन को। The general solution of the differential equation one plus x square plus y square plus x square y square का under root times plus x y d y by d x is equal to zero is, यार मेरे को तो साफ साफ दिख रहा है, तुम्हें भी दिख गया होगा कि ये वेरिएबल सेपरेबल का क्वेश्चन है, बहुत सिंपल। सबसे पहले अंडर रूट को अगर मैं सिंप्लीफाई करने की कोशिश करूँ तो काफ़ी आराम से हो जाएगा। One plus x square plus y square को कॉमन लो, वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो बेसिकली उस साइड कितना बचा और इसको यहाँ ले जाओ minus x y d y divided by d x. अब इसको तुम ले सकते हो common one plus y square one plus x square, देखो ये कह रहा हूँ मैं, one plus x square into one plus y square, दोनों का रूट भी अलग से निकाल लिया, is equal to minus x y d y divided by d x. अब क्या बचा यार मेरे पास, अब तुम क्या कर सकते हो, एक काम, ये मल्टीप्लाई हो रहे हैं ना, y के साथ y की चीज़ें रखो, x के साथ x की चीज़ें रखो, तुम्हारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो वन प्लस एक्स स्क्वायर का अंडर रूट, ठीक है, यहाँ रख दो d x divided by x, इसकी इंटीग्रेशन किसके बराबर है, minus y d y divided by one plus y square के बराबर है, राइट। इसको कैसे सॉल्व करें, काफ़ी ज़्यादा सिंपल है वैसे तो, तुम x को कुछ पुट कर सकते हो या फिर डायरेक्टली भी सॉल्व कर सकते हो, बट हम पुट कर देते हैं इस इंटीग्रेशन के लिए। अगर मैं x को पुट कर दूं tan theta तो आंसर आ जाना चाहिए, मेरा dx बन जाएगा sec square theta d theta, और इंटीग्रेशन कितना बचा फिर यहाँ से तो आ जाएगा सेक थीटा, फिर dx कितना है sec square theta d theta, और x कितना है यार मेरा tan theta.
फिर यहाँ कितनी बची, अगर मैं इस इंटीग्रेशन में, इसमें तो कुछ नहीं करना, तो मैं बस क्या करना है यार, वन प्लस वाई स्क्वायर को तुम पुट कर दो यार टी के बराबर, तो तुम्हारा कितना यार टू वाई, या फिर टी स्क्वायर के बराबर भी पुट कर सकते हो वैसे तो, टी स्क्वायर देख लेते हैं हम, टी स्क्वायर के बराबर, तो मेरा कितना आ गया यार यहाँ से, बट फिर वाई की जगह कुछ लिखना पड़ेगा ना, नहीं कुछ नहीं लिखना पड़ेगा I guess, two y d y हो जाता, सिर्फ इसको टी पुट कर देते हैं, तो टू वाई डी वाई की वैल्यू हो गई डी टी, तो वाई डी वाई हो गया हाफ डी टी, तुम लिख सकते हो माइनस हाफ टाइम्स कितना d t by root t, और ये टू भी यहीं आ जाएगा, तो इसकी इंटीग्रेशन तो बहुत सिंपल हो जाएगी। अब इसकी इंटीग्रेशन कैसे होगी यार, sec into sec square upon tan, तुम इसको साइन और कॉस में सारी चीज़ें लिख सकते हो। यहाँ देखते हैं यार एक बार, सेक को लिख सकता हूँ कितना, यहाँ लिख सकता हूँ मैं कितना, one upon cos cube theta into tan को मैं लिखूंगा sine theta upon cos theta, right. इसकी इंटीग्रेशन यहाँ पे कॉस और कॉस कटा, ये बचा कॉस स्क्वायर, तो one upon cos square into sine theta. इसमें हम क्या सॉल्व कर सकते हैं देखते हैं, one upon cos square theta into sine theta, कुछ हो सकता है इस चीज़ में, मेरे को लगता तो नहीं है, मतलब क्या ही हम इस चीज़ से उखाड़ पाएंगे यहाँ पे, क्योंकि हमें कॉस को टी पुट करना होगा कुछ भी करके, और ये कॉस स्क्वायर थीटा है, तो एक ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे तो भी क्या ही हो पाएगा। तो कैसे करें यार फिर इस क्वेश्चन को, ये देखो हमें कुछ ऑप्शंस में ये सब दे रखा है, लॉग में आ रहा है आंसर, तो कुछ ना कुछ करके हमें लॉग में ही लाना पड़ेगा चीज़ों को। तो विदाउट सब्सटीट्यूशन ट्राई करते हैं यार, एक बार सब्सटीट्यूशन को अपनी हटा देते हैं यहाँ में से। मुझे दे रखा था ये, मैंने ये ले लिया, ठीक है, यहाँ एक्स ले गया, ठीक है, डी एक्स के साथ ये भी ठीक है, फिर डिवाइडेड बाय एक्स किया, ये भी ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। राइट हैंड साइड की इंटीग्रेशन तो बिल्कुल मक्खन चल रही है, इसकी इंटीग्रेशन कर लेते हैं सबसे पहले, ये तो बहुत सिंपल आ जाएगा आंसर माइनस रूट टी, यानी कि कितना यार रूट मेरा कितना था minus root one plus y square, यहाँ की इंटीग्रेशन तो ये आ गई। अब ये भी इतनी मुश्किल तो होगी नहीं, one plus x square upon x की इंटीग्रेशन कुछ और इसमें हम पुट कर सकते थे, वैसे तो tan थीटा से आंसर आ जाना चाहिए था, मैं कहीं गलत कर रहा हूँ या तो। तुम इसको क्या लिख सकते हो, one plus one upon x square का अंडर रूट, ये भी कर सकते हो, बट इससे भी तुम्हें क्या ही हिंट मिलेगी। हाँ इससे तुम्हें ये मिल सकता है, अगर x को अब तुम पुट करोगे कॉट थीटा या कुछ तो शायद कुछ हो जाए या नहीं। कैसे करें इसको यार, तुम यार इस चीज़ में पता है क्या पुट कर सकते हो, वन प्लस एक्स स्क्वायर को टी स्क्वायर पुट कर दो, वन प्लस एक्स स्क्वायर को टी स्क्वायर सच that तुम्हारा टू एक्स डी एक्स के बराबर बन जाए यार टू टी डी टी। अब तुम बोलोगे यार एक्स डी एक्स मेरे पास आएगा कहाँ से, अब देखो यार यहाँ इंटीग्रेशन में अगर मैं इसको लिखूँ one plus x square right, और यहाँ लिख दूँ x d x upon x square, कर सकता हूँ ना। अब क्या करो यार, वन प्लस एक्स स्क्वायर की जगह रिप्लेस करके तुम्हारे पास सिर्फ कितना आ गया यार, टी आ गया, टी स्क्वायर आया और उसका under root t. X d x की जगह तुम क्या लिख सकते हो यार, टी डी टी, और डिनोमिनेटर में एक्स स्क्वायर की जगह लिख सकते हो टी स्क्वायर माइनस वन, ठीक है। तो इस सब तो इंटीग्रेशन हो ही गई, ऊपर आ गया t square minus one upon t square minus one plus one upon t square minus one, तो इसकी इंटीग्रेशन, इसकी इंटीग्रेशन डी टी, पहले वाले की इंटीग्रेशन बहुत सिंपल, वन की इंटीग्रेशन होती है सिर्फ टी, माइनस वन अपॉन टू, यहाँ आएगा तुम्हारा लॉग वाला फॉर्मूला। लॉग में जब टी स्क्वायर माइनस वन होता है तो आ जाता है कितना आता है यार मेरे पास, बताओ यार, t minus one upon t plus one. अब टी की जगह इसको, इसकी जगह एक तो ये लिख लो is equal to minus one plus y square plus a constant. T की जगह वापस से हमें क्या पुट करना है यार, वन प्लस एक्स स्क्वायर का अंडर रूट, तो वन प्लस एक्स स्क्वायर का under root minus half times log of, यहाँ भी सिर्फ वन प्लस एक्स स्क्वायर का under root minus one, one plus x square का under root plus one is equal to under root one plus y square plus constant. अब तो ऑप्शन से तुम मिला सकते हो, काफ़ी सेम ऑप्शन दिख रहे हैं मुझे। तो यहाँ आ गया वन प्लस एक्स स्क्वायर का under root plus one plus y square का अंडर रूट। ढूंढो यार ऑप्शन में, ये तो ये तो गलत हो गया, माइनस तो बिल्कुल नहीं है, ये भी गलत हो गया। तो या तो मेरा ऑप्शन ए सही है या बी सही है। तो एल एच एस ये है, आर एच एस में कितना है, half log one plus x square minus one, पर यहाँ प्लस वन है, पर हमारे पास माइनस वन है जब इसको उधर ले जाओगे तो इसका मतलब मेरा जो आंसर है बी, जो ए है, A is the correct answer. बढ़ते यार अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन अपना। If y is equal to two x upon pi minus one cosec x, ये हमें सॉल्यूशन दे रखा है इस Differential Equation का, तो मुझसे पी एक्स की वैल्यू पूछी गई है। तो सॉल्यूशन वैसे भी यार कैसे निकलता है किसी भी चीज़ का, सबसे पहले यार देख लेते हैं इसका सॉल्यूशन कुछ ऐसा आएगा। हमारा पी एक्स दे रखा है हमारा कितना, पी बेसिकली, तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर कितना होता है यार, e raise to power p d x के बराबर। तो यही मेरा इंटीग्रेटिंग फैक्टर है, तो सॉल्यूशन भी यही है, y into e raise to power कितना, पी एक्स डी एक्स। अब इज इक्वल टू यही ई रेज टू पावर कितना यार हमारा p x d x into q दे रखा है मुझे कितना, two by pi cosec x d x, ठीक है। तो पर ये इसका सॉल्यूशन मुझे इसके बराबर दे रखा है, तो कैसे निकालूं इस चीज़ को यार। वैसे बहुत ज़्यादा सिंपल है, तुम्हें कुछ करना नहीं था, पता है क्या, ये चीज़ तुम्हें सोचनी ही नहीं है इंटीग्रेटिंग फैक्टर तुम्हें करना है, क्योंकि Differential Equation में देखो मैं भी इतना खो गया कि इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालने लग गया। बस इसको डिफरेंशिएट कर दो ना, तुम्हें d y by d x निकल जाएगा और फिर उसको कंपेयर कर दो। तो अगर मैं बस इसको डिफरेंशिएट करता हूँ विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो मेरे पास कितना आता है, अपना वो लगाते हैं हम प्रोडक्ट रूल, तो two x divided by pi minus one into cosec के डिफरेंशिएशन तुम्हें पता है कितनी होती है, वो होती है कोसेक इंटू कॉट, तो cosec x into cot x और एक माइनस भी आ जाता है, प्लस सिर्फ कोसेक एक्स को रखो और उसकी डिफरेंशिएशन करो, तो मेरा आंसर कितना आ जाएगा टू बाय पाई, ठीक है। तो ये चीज़ मुझे किसके बराबर दे रखी है यार, ये देखो इसको कुछ कंपेयर करने की कोशिश करो, एक तो ये माइनस में साइन है ना, इसको इधर ले जा सकते हो तुम, एक बार और ढंग से करते हैं तो मेरे पास कितना आ जाएगा d y by d x. अब देखना प्लस, अब एक बात बताओ मुझे, two x my upon pi minus one into cosec x को मैं क्या लिख सकता हूँ, सिर्फ इस चीज़ की बात कर रहा हूँ, माइनस की बात नहीं कर रहा, कॉट एक्स की बात नहीं कर रहा। ये चीज़ तो वापस से मेरी वाई आ गई ना, तो मैं ये चीज़ को वाई नहीं लिख सकता, इस पूरी चीज़ को वाई लिख सकता हूँ, तो ये है माइनस वाई कॉट एक्स, तो इस साइड आके बन जाएगा plus y cot x is equal to two by pi cosec x, ठीक है। बहुत सिंपल क्वेश्चन था ये तो। तो पी एक्स मेरा कितना आ गया यार, कॉट एक्स के बराबर, क्योंकि यही दोनों सेम है, तो B is the correct answer. बढ़ते यार अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number eleven, if d y by d x is equal to x y upon x square plus y square, जहाँ वाई ऑफ वन की वैल्यू मुझे वन दे रखी है, वाई एक्स की वैल्यू ई दे रखी है, तो एक्स पूछा है, मतलब मतलब उस उस वैल्यू पे एक्स पूछा है कि एक्स की कौन सी वैल्यू पे आंसर ई आने वाला है। यार ये भी सिंपल ही है, इसको तुम क्या किससे करोगे, होमोजीनियस से सॉल्व करोगे। D y by d x ऊपर भी डिग्री टू दे रखी है, एक्स वन पावर वन, और नीचे भी टू दे रखी है दोनों की डिग्री। तो मैं क्या करूँगा, वाई को पुट कर दो तुम अपना कितना एम एक्स, सच that तुम्हारा d y by d x की वैल्यू चेंज होकर कितनी बन जाती है, m plus x d m by d x. तो क्वेश्चन कन्वर्ट होकर कितना बन गया, यहाँ तो आ गया m plus x d m by d x, और राइट हैंड साइड में कितना आ गया यार, तुम एक्स इंटू एम एक्स, यानी कि m x square divided by x square plus m square x square. Basically x square को काट दो, हमेशा कट जाता है, सिर्फ एम के टर्म्स में बचता है यहाँ पे, सिर्फ एम के टर्म्स में। तो आ जाएगा m upon one plus m square minus m भी ले आओ, तो मेरा कितना बचा यार फिर x d m by d x की value m upon one plus m square minus m, तो कितना आया m minus m minus m into m square हो गया m cube divided by one plus m square, m और एम कैंसिल हो गया, और फिर अब सेपरेट कर दो तो one plus m square d m divided by m cube minus को उस साइड रख रहा हूँ मैं, is equal to minus d x divided by x, काफ़ी सिंपल। तो अब इसकी इंटीग्रेशन कितनी आ गई यार, one upon m cube plus one upon m, सिर्फ इसकी इतनी इतनी सी इंटीग्रेशन है। यहाँ भी आ गया हमारा कितना d m is equal to log x, कितना log x plus c, minus में ले सकते हो तुम, या फिर लॉग सी एक्स लिख सकते हो सीधा का सीधा। यहाँ से आंसर कितना आएगा यार मेरा, यहाँ से बच गया वन अपॉन एम क्यूब की आंसर कितनी है, ये है m raise to power minus three d m. तो इंटीग्रेशन आ गई m raise to power minus three plus one, यानी कि m raise to power minus two upon minus two, तो आ गया answer minus one upon two m square. इसका आंसर लॉग एम में आ गया मेरा, और यहाँ आ गया कितना minus log x plus c. तो मैं सीधा यार, मैं सीधा इसको लिख देता हूँ कितना यार, log c log x c लिख देता हूँ या कुछ भी लिख देता हूँ, माइनस में है ना तो डिवाइड होता है, तो मैं लिखूंगा लॉग सी बाय एक्स, ठीक है, ये आ गया यहाँ से। अब लॉग एम को भी यहाँ ले जाओ, माइनस लॉग एम भी कर दो, तो ये कितना आ गया, यहाँ से आ गया हमारा minus log c by x m. अब एम की जगह वापस से डाल दो, एम की था मेरा y divided by x, right, तुम्हें पता है बात, तो एक्स और एक्स कट गया, तो ये चीज़ बच गई सिर्फ मेरी लॉग सी बाय वाई या फिर log c minus log y, और यहाँ से कितना आ गया minus one upon two y square, और यहाँ आ गया सिर्फ एक्स स्क्वायर, इसकी value log c divided by y. तो कोई वैल्यू मिली यार यहाँ से, सबसे पहले एलिमिनेट करते हैं हम अपने, मेरा वाई वन वन दे रखा है तो एक्स को वन डालोगे वाई वन आ जाएगा, तो दोनों की जगह वन डाल दो, तो माइनस वन अपॉन टू, यहाँ से कितना आ गया लॉग सी, लॉग सी की वैल्यू इतनी है तो सी की वैल्यू कितनी मिल जाएगी मेरे को, बेसिकली लॉग सी की वैल्यू चाहिए थी और किसी की नहीं चाहिए थी, क्योंकि this is what log c minus log y also, तो लॉग सी की value minus one by two है, ठीक है। तो मेरी इक्वेशन कितनी बन गई यार, वापस से देखते हैं, minus x square by two y square, मैं इस इक्वेशन को देख रहा हूँ, इज इक्वल टू, अब यहाँ से देखूंगा लॉग सी की जगह मैं लिख दूंगा minus one by two minus कितना हमारा लॉग वाई, सब कुछ तुम प्लस में ले आओ तो तुम्हारे पास कितना आ जाएगा x square by two y square is equal to half plus log y.
अब मुझसे पूछा यार, मुझे ये दे रखा है कि y eight पता नहीं कौन सी x की वैल्यू पे e देता है, तो y की जगह e डाल दो, x की जगह हम देखते हैं अब क्या वैल्यू आएगी हमारी। Y की जगह हमने डाल दिया e, तो x square by two e square की वैल्यू कितनी है, half of log e, log e होता है मेरा वन, तो यहाँ तो आ गया मेरा थ्री बाई टू, टू और टू को काटो तो मेरा एक्स स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई, x square is equal to three e square. तो एक्स की फाइनली मेरी वैल्यू आ गई जो मुझे चाहिए थी, वो कितनी है, रूट थ्री टाइम्स ई। ऐसा ऑप्शन दे रखा है, हाँ, B is the correct answer. तो बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, करते हैं क्वेश्चन नंबर अपना ट्वेल्थ। मुझे दे रखा है कि y x solution of the differential equation है one minus x square d y by d x plus one minus y square equal to zero और वाई हाफ दे रखा है रूट थ्री बाई टू। तो मुझसे ये मुझे ये बताना है कि y one by root two की कितनी वैल्यू है या फिर वाई वन बाई टू की। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, सॉल्व करते हैं। बहुत ज़्यादा ईजी क्वेश्चन है यार। मुझे दे रखा है वन माइनस एक्स स्क्वायर, यहाँ लिख दो d y by d x, वैसे ओरली भी कर सकते थे, minus one minus y square. तो मेरे पास कितना बचा, d y by one minus y square, और डी एक्स को उधर ले जाओ, इज इक्वल टू इंटीग्रेशन भी कर दो, minus d x upon one minus x square. I hope तुम्हें समझ आ रहा होगा। डायरेक्ट इंटीग्रेशन होती है इसकी, इसकी कितनी होती है, साइन इनवर्स वाई, और यहाँ कितना आ जाएगा यार मेरा आर एच एस में is equal to minus sine inverse x plus a constant. तो मेरे को बड़ी आराम से Differential Equation मेरी मिल गई, sine inverse y plus sine inverse x की वैल्यू मुझे सी के बराबर मिल गई। सी को एलिमिनेट कर दो, मुझे दे रखा है y half root three by two है, तो एक्स की जगह तुम डालो हाफ और वाई की जगह रूट थ्री बाई टू, राइट। तो साइन इनवर्स वाई की जगह डालना है रूट थ्री बाई टू, ठीक है, प्लस साइन इनवर्स हाफ, इसकी वैल्यू मुझे दे रखी है सी के बराबर। तो ये मुझे यार यहाँ से ये बताओ, sine inverse root three by two कितना होता है, sine root three by two कब बनता है, सिक्सटी डिग्रीज पे, राइट, किस पे, सिक्सटी डिग्रीज पे। तो pi by three, sine half का बनता है थर्टी डिग्रीज पे, तो pi by six is equal to c. यहाँ से मुझे क्या मिलता है कि सी की वैल्यू आ गई pi by three plus pi by six is equal to, यहाँ देखो टू इंटू टू करो, three pi by six pi by two, तो सी भी मिल गया मेरे को कितना, पाई बाई टू। अब मुझसे पूछा है बाकी वैल्यूज़, तो अपने सबसे पहले ये यहाँ ये लिख देते हैं कि sine inverse y plus sine inverse x की वैल्यू कितनी है, पाई बाई टू। यहाँ से इसको इधर ले जाओ, pi by two minus sine inverse x कर दो, ठीक है, सच दैट ये कितना मिल जाएगा मेरे को यार, कॉस इनवर्स एक्स मिल जाएगा। तो sine inverse y is equal to cos inverse of x, right. तो वाई कितना मिल जाएगा मेरे को यहाँ से, sine of cos inverse x. क्या इस बात में तुम्हें कोई डाउट है? नहीं है, बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो अब इसको कैसे सॉल्व करें यार, मुझे मुझसे पूछा है y one by root two निकाल के देखते हैं सबसे पहले तो। तो y at x is equal to one by root two की वैल्यू कितनी होगी, sine of cos inverse one by root two क्या होता है, कॉस कब वन बाई रूट टू बनता है, फोर्टी फाइव डिग्रीज पे। तो ये कितना आ गया यार, साइन ऑफ कितना फोर्टी फाइव, कितना फोर्टी फाइव पे बनता है ना, तो यहाँ आ जाएगा pi by four, which will again give me what, one by root two as answer. तो यही मेरा सही आंसर होगा यार, मुझे दे रखा है कहीं, देखो ये तो गलत हो गया, ठीक है, ये भी गलत हो गया, ये सही है, तो C is the correct answer. बढ़ते यार अपने अगले क्वेश्चन की तरफ।
अब करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन को। The differential equation of the family of curves x square is equal to four b y plus b, b belongs to R is. अब यार वैसे तो ये इजी क्वेश्चन है बट फिर भी एक स्टार लगा देता हूँ। इजी एज इन देखो इसमें वेरिएबल एक दे रखा है, राइट, तो you are allowed to differentiate the equation only once. कहने का मतलब देखो x square is equal to four b y plus four b square, right, but इसको अगर दो बार डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वाई एलिमिनेट हो जाएगा मेरा। कैसे? वाई के टर्म्स में डिफ्रेंशिएट करते हैं सबसे पहले, फिर एक्स के टर्म्स में भी कर ही सकते हैं, एक ही बात है, बट वो करना नहीं है क्योंकि वेरिएबल एक ही है। We are allowed to differentiate only once, सिर्फ एक बार डिफ्रेंशिएट करो ताकि वेरिएबल्स हट जाए। बट यार वो वेरिएबल्स कैसे हटेंगे ये तो सोचने की बात हो गई ना यार, कैसे हट सकते हो वेरिएबल्स? तुम एक काम कर सकते हो, तुम बी के रिस्पेक्ट में अपने बी को सॉल्व कर लो एज बी की क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ठीक है। यहाँ से ये देखो तो मैं लिख सकता हूँ four b square plus four b y, ठीक है, minus x square is equal to zero. तो इसको तुम क्या लिख सकते हो, टू टाइम्स बी का whole square plus two into two b into y plus एक वाई स्क्वायर भी डाल देते हैं, एक वापस भी ले आएंगे। और इसको मैं लिख सकता हूँ कितना, x square plus y square, मतलब मैं एक्स स्क्वायर को वापस उधर ले गया और एक वाई स्क्वायर भी ऐड किया मैंने, बस ये ऐड और सब्ट्रैक्ट किया, ठीक है। अब मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, क्योंकि कंप्लीटिंग द होल स्क्वायर हो गया तो मैं लिख सकता हूँ टू बी प्लस वाई का होल स्क्वायर, इसकी वैल्यू कितनी है, x square plus y square के बराबर। अच्छी बात क्या हुई यार, यहाँ से मुझे एक चीज़ मिल गई कि सिर्फ टू बी प्लस वाई की वैल्यू आ गई root of x square plus y square के बराबर, इसमें प्लस माइनस डाल दो, ठीक है। अब अगर तुम डिफ्रेंशिएट करते हो तो एक बारी में तुम्हारा कांस्टेंट गायब हो जाएगा। देखते हैं यार, differentiating both sides with respect to x, मुझे मिल जाएगा जीरो प्लस यहाँ से y dash is equal to इसके डिफ्रेंशिएशन प्लस माइनस अभी भी रख लो, तो वन अपॉन टू रूट कितना x square plus y square, उनका चेन रूल से differentiation two x plus two y into y dash, right. इसको तुम और ढंग से ये लिख लो, प्लस माइनस ऊपर आ गया सिर्फ x plus y y dash upon, ये प्लस माइनस है, root of x square plus y square, two भी कट गया, यहाँ से आंसर आ गया सिर्फ वाई डैश के बराबर। अब तुम इसको होल स्क्वायर खोल सकते हो, यानी कि दोनों साइड वापस से स्क्वायरिंग कर दो। क्यों? क्योंकि ऑप्शन में वाई डैश का स्क्वायर कहीं ना कहीं दे रखा था मुझे। दोनों साइड स्क्वायरिंग कर दो तो यहाँ आ गया वाई डैश का होल स्क्वायर, और मल्टीप्लाई भी कर दो इसको इधर लेकर जाके, तो ये आ गया x square plus y square. इसकी वैल्यू स्क्वायर करोगे ना तो ये प्लस माइनस भी हट जाएगा, मेरा सिर्फ प्लस ही मिलेगा। तो आंसर आ गया x square plus y y dash का होल स्क्वायर, तो y square y dash square plus two times x y y dash, right. यहाँ से कुछ कुछ टर्म्स हमारी कट जाएगी, जैसे कि एक तो है x square into y dash का स्क्वायर, फिर हमारा कितना है y square into y dash का स्क्वायर, ये टर्म कट जाएगी मेरी यहाँ से, ये देखो x square plus y square into y dash का स्क्वायर से, ठीक है, plus two times x y y dash. अब हमारा एक्स भी कैंसिल आउट हो जाएगा हर जगह से, ठीक है। यहाँ बच गया सिर्फ एक्स वाई डैश का स्क्वायर, वहाँ से एक एक्स कटा और यहाँ से टू एक्स, सॉरी एक्स तो कट गया मेरा, टू वाई वाई डैश। अब ऐसी कोई दे रखी है हमें इक्वेशन, ये देखो फोर्थ ही दे रखी है, एक्स इंटू वाई डैश का square is equal to x plus two y y dash, ठीक है, ऊपर देखने की जरूरत ही नहीं है। D is the correct answer.
तो अब सॉल्व करते हैं अपना question number fourteenth. Y is equal to y x is the solution of this differential equation E y d y by d x minus one is equal to E x such that y of zero is equal to zero. Then मुझसे पूछिए वाई वन की वैल्यू। काफ़ी सिंपल है यार, इसका सॉल्यूशन तो काफ़ी ज़्यादा ही सिंपल है। इसमें करना क्या है तुम्हें, बेसिकली तुम यहाँ लिखो अपना d y divided by d x minus one is equal to e raise to power x divided by e raise to power y. ठीक है, अब तुम सोचो कि तुम सेपरेट कैसे कर सकते हो। सेपरेट तो ये हो ही नहीं रहा है, क्योंकि अगर प्लस वन को तुम इधर ले जाओगे यार तो भी वेरिएबल सेपरेबल नहीं होने वाला है मेरा। तो क्या कर सकते हैं इस केस में यार, इस केस में बहुत सिंपल है, इसको तुम लिख सकते हो e raise to power x minus y. अब तुम्हारे पास क्या है यार, d y by d x minus one is equal to e raise to power x minus y. सीधा सीधा बस एक काम तुम ये कर दो कि एक्स माइनस वाई को टी पुट कर दो, मैंने बताया था पहले वाले क्वेश्चन में भी। तो one minus d y by d x मेरा कितना बन जाएगा यार, d t by d x के बराबर। तो यहाँ से तुम देख सकते हो d y by d x minus one कितना बन जाएगा, क्योंकि मेरे को वो दे रखा है, वो हो जाएगा minus d t by d x के बराबर। और e raise to power x minus y हो जाएगा e raise to power t के बराबर। तो तुम देख सकते हो क्वेश्चन ट्रांसफॉर्म क्या हो गया, minus d t by d x is equal to e raise to power t. अब तो क्वेश्चन सॉल्व भी हो गया ना यार, d t by E t इसकी इंटीग्रेशन इज इक्वल टू, इस माइनस को भी इधर ही रखो, डी एक्स इसकी इंटीग्रेशन। अब ई टी को मैं लिख सकता हूँ minus e raise to power minus t d t is equal to one की इंटीग्रेशन एक्स प्लस सी। तो यहाँ भी इंटीग्रेशन बहुत सिंपल है इसकी, ये हो जाएगी plus e raise to power minus t, क्योंकि एक माइनस ऑलरेडी आएगा, डिवाइड होगा। इसकी वैल्यू है एक्स प्लस सी। अब इस सी कॉन्स्टेंट को हटाते हैं, मुझे ये दे रखा है, पहले तो टी को भी यार एलिमिनेट तो कर दे, टी की जगह वापस से लिखो एक्स माइनस वाई, तो ये आ जाएगा e raise to power minus x minus y, यानी कि y minus x. I guess तुम समझ पा रहे होगे। यह आ गया एक्स प्लस सी, इसको तुम क्या लिख सकते हो, e raise to power y divided by e raise to power x is equal to x plus c. इसको तुम वापस से लिख सकते हो e raise to power y is equal to e x x plus c. अब दोनों साइड लॉग ले सकते हो वैसे तो, बट पहले ऐसा करते हैं, चल लॉग ले ही लेते हैं यार, क्या जा रहा है, या फिर वैल्यूज डालते हैं। वैल्यूज़ को डालते हैं कौन सा, y zero is equal to zero, यानी कि एक्स पे ज़ीरो अगर मैं डालूंगा तो वाई भी मेरा ज़ीरो आ जाएगा। तो डाल के देखते हैं यार, यहाँ हम क्या डाल के देखेंगे, सबसे पहले दोनों को ज़ीरो, तो e raise to power zero one, e raise to power zero one is equal to x की जगह ज़ीरो प्लस सी, तो c into one is equal to मेरा कितना है वन, तो सी की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ से, मुझे सी मिल गया अपना वन के बराबर, यानी कि मेरा जो एक्चुअल फंक्शन है वो कितना है, e raise to power y is equal to e raise to power x, x plus one. अब मुझसे पूछा क्या गया है, y at x is equal to one, तो चलो उस y को निकालने की कोशिश करते हैं at x is equal to one, तो e raise to power y, y हमें अभी निकालना है, x की जगह वन डाल दो, e raise to power one, one plus one कितना आ गया टू, तो e raise to power y की वैल्यू है मेरी टू ई के बराबर, तो यहाँ से मेरे को y की वैल्यू कितनी मिल गई, लॉग टू ई के बराबर। इसको हम लिख सकते हैं log two plus log e के बराबर, लॉग ई होता है मेरा वन, तो फाइनल आंसर कितना आ गया वन प्लस लॉग टू। क्या ऐसा कोई ऑप्शन दे रखा है? हाँ, A is the correct answer. तो बढ़ते हैं यार अपने अगले क्वेश्चन की तरफ।
सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को। Y is equal to y x be the solution of the differential equation. ये y, ये मैंने क्या लिख रखा है एक बार ढंग से देखो क्योंकि क्वेश्चन में गलत प्रिंट था। वाई स्क्वायर माइनस एक्स ये पूरा मल्टीप्लाई हो रहा है d y by d x के साथ। इसकी वैल्यू मुझे वन दे रखी है, ये इक्वेशन है मेरी, और फिर मुझे दे रखा है वाई जीरो की वैल्यू वन है। तो मुझे निकालना है यार d x by d y निकालना है, वेयर एक्स की ऐसी वैल्यू निकालनी है, find the value, find the d y by d x निकालना है actually, where the curve cuts the x axis, यानी कि जो भी कर्व है वो एक्स एक्सिस जहाँ कट कर रही है इस पॉइंट पे हमें निकालना है d y by d x, basically at, at y is equal to zero, y तो जीरो होगा ना इस केस में, ठीक है, ये इसका ये मतलब था, ठीक है। तो सॉल्व करते हैं यार अपनी differential equation को। D y by d x की वैल्यू मुझे क्या दे रखी है, यहाँ से अगर मैं निकालने की कोशिश करूँ, d x by d y को निकालता हूँ, ठीक है, तो y square minus x is equal to वहाँ जाके चले जाएगा d x by d y. इसको मैं अपनी बना सकता हूँ linear differential equation of the second type, d x plus d y plus one times x is equal to y square. ये इस उस टाइप का क्वेश्चन है जहाँ d x by d y plus कितना p dash x, p dash y नहीं है, वो होता था ना d y by d x plus p y is equal to q, p dash x is equal to q dash, where p dash and q dash are functions of y. यहाँ वन दे रखा है, वहाँ वो दे रखा है। तो सबसे पहले इसका हम निकालेंगे इंटीग्रेटिंग फैक्टर, वो कितना होता था इस केस में e raise to power p dash d y, तो यानी कि e raise to power one y, यानी कि ई रेस टू पावर सिर्फ वाई आ गया। तो सॉल्यूशन इस केस में हमारा होता था एक्स इंटू आई एफ, तो e raise to power y is equal to integration in I F डाल दो, फिर तुम डाल दो अपना वाई स्क्वायर जो क्यू है इंटू कितना डी वाई इस टाइम, ठीक है। तो इक्वेशन कितनी आ गई एक्स ई वाई, इसकी इंटीग्रेशन यार डायरेक्टली करके दिखा देता हूँ मैं तुम्हें, ऐसा आने वाला है वाई स्क्वायर माइनस उसी की डिफ्रेंसिएशन प्लस उसी की कितनी क्या डिफ्रेंसिएशन, इस टू वाई की डिफ्रेंसिएशन आ गई टू, फिर टू की डिफ्रेंसिएशन जीरो प्लस कांस्टेंट, यही आने वाला है तुम्हारा आंसर। अब तुम सोचोगे इतनी जल्दी मैंने इंटीग्रेशन कैसे की, यहाँ साइड में देखो, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ ई वाई ब्रैकेट में वाई स्क्वायर, वाई स्क्वायर की डिफ्रेंसिएशन होती है टू वाई, ऐड किया है तो सब्ट्रैक्ट भी करना पड़ेगा। अब माइनस टू वाई की डिफ्रेंसिएशन होती है माइनस टू, सब्ट्रैक्ट किया तो ऐड भी करना पड़ेगा। बेसिकली मैंने कुछ नहीं किया है, ऐड सब्ट्रैक्ट ऐड सब्ट्रैक्ट। अब मैं क्या करूँगा पेयरिंग, काफ़ी जगह मैं बता चुका हूँ तुम्हें, ठीक है। फिर लगा दो इसकी integration, E x f x plus f dash x, E x f x, E x f x plus f dash x, तो ई एक्स एफ एक्स, ठीक है, ई एक्स फिर सिर्फ, सिर्फ ई एक्स ई वाई मतलब इंटीग्रेशन, ये करनी थी ना मुझे, राइट। तो अब क्या करना था, अब मुझे दे रखा था एक कंडीशन दे रखी थी वाई जीरो की वैल्यू वन है, क्या y at x is equal to zero is given to be one. तो क्या करो यार, एक्स की वैल्यू जीरो डाल दो और वाई की जगह तुम डाल दो वन, ठीक है। क्या डालना है, वाई की जगह डालना है वन और एक्स की जगह जीरो, तो यहाँ तो जीरो आ गया सिर्फ, वहाँ e raise to power one आ गया मेरा, ठीक है, ई रेस टू पावर वन, यहाँ आ गया one minus two plus two plus a constant, two और टू कटा तो सी की वैल्यू कितनी आ गई, यहाँ से मुझे सी मिल गया माइनस ई के बराबर, वेरी इंपॉर्टेंट।
राइट। तो मेरा एट द एंड कर्व कितना बना, मैं कर्व को लिख सकता हूँ x into e raise to power y is equal to e raise to power y, y square minus two y plus two, और सी की जगह लिख दूंगा माइनस ई के बराबर। यहाँ से मैं ये कह सकता हूँ कि एक्स की वैल्यू मेरी कितनी है, ई वाई को काट दो तो y square minus two y plus two, फिर क्या है minus e upon e raise to power y. ये बेसिकली मुझे फाइनल अपना x in terms of y curve मिल चुका है। मुझे निकालना क्या था, d x by d y where the curve cuts the x axis, यानी कि at y is equal to zero, तो वाई को जीरो डाल देंगे, d x by d y निकालेंगे। तो d x by d y, y के टर्म्स में डिफरेंशिएट करो, क्या आंसर आएगा, यहाँ आ जाएगा टू वाई, यहाँ आ जाएगा टू, यहाँ आ जाएगा जीरो, यहाँ माइनस ई तो एक कॉन्स्टेंट है, और इस चीज़ को मैं लिख सकता था e into e raise to power minus y, तो माइनस ई तो कॉन्स्टेंट था यार मेरा, e raise to power minus y की differentiation minus e raise to power minus y, y के टर्म्स में ही हो रहा है। अब वाई को जीरो पुट कर दो तो आंसर कितना आएगा, यहाँ तो जीरो है, तो माइनस टू यहाँ हो गया plus e into e raise to power कितना डालेंगे वाई की जगह जीरो, तो वो तो वन हो गया मेरा। तो आंसर मेरा कितना आया फाइनली यार, ई माइनस टू। क्या ऑप्शन दे रखा है मुझे, टू माइनस ई ऑप्शन दे रखा है यार, ई माइनस टू तो नहीं दे रखा, तो कोई गड़बड़ हो रही है क्या यहाँ पे, देखते हैं एक बार। ये भी यार माइनस टू आई है, नहीं कोई गलती तो है नहीं। हम्म, ऑप्शन में क्या हो सकता है यार फिर, क्योंकि मेरे को तो यही दे रखा है वैल्यू ऑफ एक्स, या find the value of x निकालनी है क्या, या d x by d y निकालना है। ये गलत क्वेश्चन तो नहीं दे रखा कहीं। ऐसा करते हैं एक्स निकालते हैं at y is equal to zero, तो वो कितना आएगा, क्वेश्चन बहुत बार गलत हो जाता है यार क्योंकि, ठीक है। तो उसकी वैल्यू निकालते हैं x at y is equal to zero, at y is equal to zero है एक्स जीरो, तो उसकी वैल्यू कितनी होगी, वाई को जीरो डालो, यहाँ माइनस टू, यहाँ आ गया प्लस टू, ठीक है, फिर यहाँ आ गया माइनस ई अपॉन वाई की जगह मैंने जीरो डाला है तो एनीथिंग तो यही होता है सिर्फ, तो सिर्फ आंसर आ गया मेरा माइनस ई। वो भी ऑप्शन दे रखा है क्या, नहीं, तो आंसर तो यार ई माइनस टू ही आना चाहिए मेरा। D x by d y सही तो निकाला है मैंने, इसको लिखोगे टू वाई, इसको लिखोगे माइनस टू, हम्म बिल्कुल सही। और मुझसे पूछा है जब मेरा कर्व जो है एक्स एक्सिस को कट कर रहा है, कोई भी कर्व जब एक्स एक्सिस को कट करता है तो उस पर मेरा वाई कोऑर्डिनेट ज़ीरो होता है, ये भी ठीक है, तो इसकी जगह ज़ीरो डाल दिया, तो इसको ज़ीरो डाला, कट गया ये चीज़, ज़ीरो ज़ीरो कट गया, टू माइनस ई, अच्छा टू माइनस ई तो होगा, एक सेकेंड कुछ गड़बड़ की है मैंने, अगर यहाँ ज़ीरो डालते हो तो मुझसे एक्स की वैल्यू पूछी गई है, ठीक है यार, वाई की वैल्यू नहीं पूछी गई है, बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये d x by d y की वैल्यू नहीं पूछी गई, इसका मतलब मुझसे क्वेश्चन में रॉन्ग लिखा है। Find the value of x है, ठीक है, ये नहीं है, इसको हटाओ, find the value of x पूछी गई है मुझसे, क्योंकि जो मेरा एक्स है at y is equal to zero, यहाँ जीरो डाला, यहाँ जीरो डाला, ये एक तो कट कैसे गया यार, देखो ये मेरी कैलकुलेशन देखो ना, यहाँ ये तो ज़ीरो आएगा ना मेरा, एक्स एट ज़ीरो कितना है, ज़ीरो स्क्वायर प्लस यहाँ भी ज़ीरो आएगा प्लस टू माइनस ई, तो आंसर आ गया two minus e which is correct. This is also correct, ये d x by d y की वैल्यू है, ठीक है, तो इसका मतलब मेरा B is the correct answer. बढ़ते हैं यार अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन्थ।
Consider the differential equation y square times d x plus x minus one upon y d y is equal to zero. तो इसमें d y by d x की वैल्यू निकालने की कोशिश करते हैं। वाई स्क्वायर डी एक्स को मैं लिख सकता हूँ वहाँ one upon y minus x times d y. तो यहाँ से मुझे क्या मिल गया, अपना d y divided by d x मिल सकता है या d x by d y मिल सकता है। कौन सा निकालना ज़्यादा बेटर रहेगा, तुम खुद सोचो कौन सा निकालना ज़्यादा बेटर रहेगा, d y by d x या d x by d y. चलो कर लेते हैं एट दी एंड। ये आ गया हमारा वाई स्क्वायर डिवाइडेड बाय कितना, one by y minus x. I don't think यार ये हेल्पफुल होने वाला है, तो इस, इस आइडिया को हम हटाते हैं और हम निकालते हैं यार अपना कितना यार d x by d y. हम देख सकते हैं d x divided by d y की वैल्यू, मतलब दूसरे तरीके की लीनियर Differential Equation बनाने की कोशिश कर रहे हैं, वो निकल सकता है हमारा। वो कितना हो जाएगा, वाई स्क्वायर से डिवाइड कर दो पूरा का पूरा, तो वन अपॉन वाई क्यूब आ जाएगा माइनस एक्स अपॉन वाई। हाँ, दिस इज डेफिनेटली सॉल्वेबल, क्योंकि अब हमारी क्वेश्चन इस टाइप की बन चुकी है, d x divided by d y plus कितना one upon y times x is equal to one upon y cube. तो यहाँ से मेरे को अपना इंटीग्रेटिंग फैक्टर भी बड़े आराम से मिल सकता है, जो कि होता है e raise to power p dash d y, यानी कि one by y d y, यानी कि e raise to power log y, यानी कि सिर्फ आ गया वाई। बहुत सही। तो मेरा सॉल्यूशन क्या होता है यार, x times integrating factor is equal to integration integrating factor into q, जो कि है one upon y cube d y. बहुत सिंपल इंटीग्रेशन आ गई इसकी। तो x y is equal to कितना, वन अपॉन वाई स्क्वायर की इंटीग्रेशन हो जाएगी यहाँ पे, कितनी, वन अपॉन वाई स्क्वायर, जो कि कितनी होती है minus one upon y plus constant, ये कटा है ना इससे, ठीक है। अब मुझे क्या दे रखा है यार कि वाई वन है जब एक्स वन है, तो दोनों को वन डाल देते हैं, तो आंसर आ गया कितना, one times one is equal to minus one upon one plus c. तो सी को अगर वन को उस साइड, उस साइड ले जाओगे तो तुम्हें अपना सी मिल जाएगा कितना, टू के बराबर। तो सी की वैल्यू आ गई टू। तो मेरा जो कर्व था, कर्व कितना बन गया यार, x times y is equal to minus one upon y plus two, right. अब मुझसे पूछा क्या गया है, ये तो सब कुछ ई में दे रखी है वैल्यूज़ यार, कितना दे रखा है, y square d x, x minus one upon y d y, ठीक है। उस साइड ले जाओगे तो one upon y minus x d x, ठीक है। अब d x by d y और वाई स्क्वायर को नीचे डिवाइड कर लो इससे, तो वाई स्क्वायर डिवीजन में आ गया। तो कितना आ जाएगा यार मेरा, अगर डिवीजन में मैं करता हूँ तो वन अपॉन वाई क्यूब, फिर एक्स अपॉन वाई स्क्वायर। ये देखो, देखो गलती मैंने क्या की, यहाँ वाई स्क्वायर है, बहुत सही यार, बहुत सही। ये होती है मेरी कैलकुलेशन, इसमें ढंग से लिखता हूँ क्योंकि ये मिस्टेक थी मेरी, यहाँ टू हो गया। तो ये स्क्वायर है, तो ऊपर कितना बचेगा यार मेरा, यहाँ इंटीग्रेशन आएगी e raise to power minus one by y, ये है मेरा इंटीग्रेटिंग फैक्टर, ये नहीं है। तो मेरा जो सॉल्यूशन है वो भी कुछ ऐसा ही होने वाला है। इसको फिर से लिखते हैं, सब कुछ सारा कचरा हो गया, फिर से करेंगे इसको, ठीक है। तो मेरा e x into e raise to power minus one upon y की वैल्यू कितनी होगी, integration of e raise to power minus one by y into q. Q कितना है, वन अपॉन वाई क्यूब ही है वो, तो यहाँ लिख दो तुम अपना कितना, डी वाई।
ये तो एज इट इज़ हो गया मेरा। वहाँ की इंटीग्रेशन कैसे करूँगा, यहाँ की इंटीग्रेशन कैसे सॉल्व होगी? वन बाय वाई को टी पुट कर दो, तुम्हारा काम हो सकता है। कैसे यार, ये देखो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, e raised power minus one by y into one upon y into one upon y square d y, right. तो तुम अगर e minus one by y को यहाँ टी पुट करते हो, minus one by y is equal to t, तो तुम जानते हो one upon y square d y हमारा बन जाएगा डी टी। तो this is, this is d t, this is e raise to power t and this itself is minus t, क्योंकि माइनस वन अपॉन वाई था ना। तो जो मेरा इंटीग्रेशन है वो कन्वर्ट होके कितना बन गया यार, integral e raise to power t into कितना टी माइनस टी में, और यहाँ आ गया डी टी। अब ये तो बहुत सिंपल सॉल्व होगा यार इसका, तो ये आ गया e raise to power minus one by y is equal to e raise to power t into t की इंटीग्रेशन यार ये होती है E T T minus one. अब ये कैसे होती है तुम बाय पार्ट से कर सकते हो वैसे तो, बट मैं दिखा देता हूँ साइड में, e raise to power t है ना, तो करो t plus one minus e raise to power t, ऐसे कर सकता हूँ ना मैं इंटीग्रेशन, हाँ। और ये है e x f x plus f dash x, यानी कि ई एक्स एफ एक्स, ठीक है, माइनस ई टी की इंटीग्रेशन सिर्फ ई टी। तो यहाँ से ई टी को कॉमन ले लिया t minus one. I guess तुम समझ गए होगे यार मैं क्या करना चाह रहा हूँ यहाँ पे। इसको हटाओ, मेरी इंटीग्रेशन आ गई। मैंने टी किसको पुट किया था, माइनस वन बाय वाई को, तो लिख देते हैं e raise to power minus one by y, ठीक है, ये वन बाय वाई है, इज इक्वल टू माइनस में e raise to power minus one by y, यहाँ कितना आ गया e raise to power minus one by y, क्योंकि टी सिर्फ माइनस वन बाय वाई है, t, so sorry, minus one by y minus one, ठीक है, और यहाँ डी टी क्यों कर रखा है, ये तो सॉल्व हो गया integration, plus a constant, plus a constant. अब दोनों side e raise to power one by y को मल्टीप्लाई कर दो, तो यहाँ सिर्फ आ गया एक्स इज इक्वल टू, इसको भी प्लस बना दो यार अंदर जाके, यहाँ सिर्फ कुछ भी नहीं आया, यहाँ आ गया one upon y plus one plus c into e raise to power one by y, हर जगह मैंने मल्टीप्लाई किया। अब मुझे क्या दे रखा है, दोनों को वन डालता हूँ, मतलब एक्स को वन डालता हूँ तो वाई भी वन आ जाता है। तो यहाँ से कांस्टेंट की वैल्यू निकालने की कोशिश करते हैं सब दोनों को वन डाल के, तो यहाँ आ गया वन प्लस, मतलब वन इज इक्वल टू कितना, one upon one plus one, एक वन को काट दो जीरो बचेगा वहाँ पे, plus c times e raise to power one, तो सी ई, तो तुम कह सकते हो minus one is equal to c into e. यहाँ से मेरे को सी की अपनी वैल्यू मिल गई जो कि है माइनस वन अपॉन ई के बराबर। तो मेरा कर्व क्या बनेगा, बेसिकली मेरा जो कर्व है, मेरे कर्व की क्या वैल्यू होगी, यहाँ से देखते हैं एक बार। कर्व बन जाएगा x is equal to one by y plus one plus कितना, सी की वैल्यू है minus one upon e, e raise to power one by y, ये मल्टीप्लाई हो रहा है। अब मुझसे पूछा क्या गया है, मांगा क्या गया है, जब वाई टू है तो एक्स की वैल्यू बताओ, तो x at y is equal to two, तो वाई की जगह टू डाल दो, one upon two plus one minus one upon e, और यहाँ वाई की जगह टू डाला है ना, तो ऊपर कितना आ गया e raise to power one by two, यानी कि रूट ई, ठीक है। तो आंसर आ गया यहाँ से तुम देख सकते हो यार three by two minus one upon root e, नीचे ले गया, तो ऐसा ऑप्शन दे रखा है यार कहीं, हाँ ये रहा, जो मेरा आंसर है C, C is the correct answer. तो बढ़ते हैं यार अपने अगले क्वेश्चन की तरफ।
तो सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर 17 को, और मैंने इसमें लगा रखा है स्टार मार्क। और यार ये एक लास्ट क्वेश्चन है हमारी डिफरेंशियल इक्वेशंस का, इसका जो Part1 है इसका, इसके बाद Part2 भी आएगा। और यार ये एक बढ़िया क्वेश्चन इसलिए है क्योंकि इसमें कुछ हमें एक सब्स्टिट्यूशन मारनी है, ठीक है। ये हिंट थी, पहले तो खुद ट्राई करो इस क्वेश्चन को, फिर हम करते हैं सॉल्व। तो चलो यार सॉल्व करते हैं। मुझे दे रखा है y square minus x cube times what d x, इसकी वैल्यू कितनी किसके बराबर है, एक्स वाई डी वाई के बराबर। अब यार इसमें मैं पता है क्या कर सकता हूँ, सोचने की कोशिश करो। मतलब एक बारी के लिए क्या करो यार, तुम डी एक्स को नीचे ले जाओ और वाई को सिर्फ एक्स को उधर ले जाओ। मतलब मैं कर क्या रहा हूँ, y square minus x cube divided by x is equal to y d y by d x. अब मैंने वाई को क्यों रखा है यहाँ, यहाँ मैं एक्स वाई क्यों नहीं लेकर गया, उससे कोई फ़ायदा नहीं होता, क्योंकि अगर मान लो मैं एक्स वाई ले भी जाता तो उस, उस साइड क्या होता, y square minus x cube by x y. अब ठीक है, नीचे की डिग्री क्या है मेरी 2, ऊपर की यहाँ की डिग्री 2 है पर ये 3 है, तो ये होमोजीनियस भी नहीं बन सकता, ठीक है। तो कैसे सॉल्व करें यार, होमोजीनियस भी नहीं बन सकता। यार एक काम कर सकते हो तुम डेफिनेटली, मुझे दिख रहा है यहाँ वाई स्क्वायर है और उसकी डिफ्रेंसिएशन होती है टू वाई, तो क्या मैं अगर, अगर ये मस्त सी सब्स्टिट्यूशन मारूं, वाई स्क्वायर को पुट कर दो t, so that two y d y by d x मेरा बन जाता है d t by d x. तो basically y d y by d x कितना हो गया, half d t by d x, और वो मुझे यहाँ दे रखा है। तो एक बार क्या करते हैं, अपनी ट्रांसफॉर्म्ड इक्वेशन देखते हैं एक बार। वाई स्क्वायर को मैंने टी पुट किया तो t minus x cube divided by x is equal to half d t by d x. कुछ कुछ यार सॉल्व होता हुआ मेरे को दिख रहा है यहाँ पे क्योंकि, ठीक है। अब देखते हैं इस साइड लाते हैं, d t by d x, half को उस साइड ले जाओ, यहाँ 2 से मल्टीप्लाई कर दो और हाफ को काट दो, इज इक्वल टू तुम क्या लिख सकते हो, two t by x minus कितना, two x cube by x, ये एक्स स्क्वायर बचेगा कट के। अब इस साइड ले आओ यार इस चीज़ को, तो d t by d x minus two by x times t is equal to कितना यार, वहाँ पे जाके तुम तो माइनस ही रहेगा बेसिकली वो चीज़ तो, right, minus two x square. क्या ये मेरी लीनियर Differential Equation नहीं है, d y by d x plus p y is equal to q, पर बस वाई की जगह मेरा टी है। तो तुम समझ रहे हो यार ये कैसे सॉल्व होगा कि ये चीज़ है मेरी कितनी पी के बराबर, ये चीज़ है मेरी कितनी क्यू के बराबर। तो निकालते हैं यार अपना कितना इंटीग्रेटिंग फैक्टर, वो होता है e raise to power p d t, d x या डी एक्स होगा, टी टी नहीं होगा, डी एक्स। तो कितना आ गया e raise to power minus two by x d x. तो इसकी इंटीग्रेशन करोगे तो कितना आएगा e raise to power minus two log x, या फिर इसको मैं लिख सकता हूँ e raise to power log x का होल माइनस टू, यानी कि x raise to power minus two, यानी कि वन अपॉन एक्स स्क्वायर। तो तुम्हारा सॉल्यूशन कितना होता है यार, वाई टाइम्स आई एफ, यानी कि टी टाइम्स, क्योंकि टी है यहाँ पे variables, Variable t times I f is equal to integration integral factor जो भी इंटीग्रेटिंग फैक्टर इंटू क्यू, तो क्यू है minus two x square d x. और बढ़िया बात यार, एक्स स्क्वायर भी कट गया। यहाँ की इंटीग्रेशन तो बहुत सिंपल, माइनस टू की इंटीग्रेशन होती है minus two x plus constant, और ये तो फिर हमारा कितना है t times one upon x square. अब टी की जगह क्या लिख दो वापस से, वाई स्क्वायर, तो y square divided by x square की वैल्यू ये है। यहाँ से तुम्हें वाई स्क्वायर मिल गया अपना कितना, minus two x cube plus c x square के बराबर। ये हो गई Differential Equation, चलो सॉल्व हो गई, बहुत सही। अब क्या करना है, मुझे जनरल सॉल्यूशन निकालना था। अच्छा तो दे तो रखा है यार, यही है, तो इसको एक साइड पे ले जाते हैं यार सारा, क्योंकि आंसर में वही दे रखा है। तो आ जाएगा y square plus two x cube plus c x square is equal to zero, y square plus two x cube plus c x square is equal to zero. देखो तो हमारा पहला ऑप्शन ही सही है, हाँ बिल्कुल सही है, तो इसको कर दो यार tick, A is the correct answer. Question number 18, तो मुझे दे रखा है कि मेरा y is equal to y x be the solution of the differential equation x times d y by d x plus y is equal to x log x। तो फिर मुझे दे रखा है अगर मेरा two times y of two at x is equal to two is equal to log four minus one, तो मुझसे y ऑफ ई की वैल्यू पूछी गई है कितनी होगी। यार काफ़ी सिंपल लीनियर Differential Equation लग रही है मुझे, तो करके देखते हैं। यहाँ से मैं लिख सकता हूँ d y divided by d x plus one by x times y is equal to log x. मैंने किया क्या है यार, मैंने बस इस एक्स को डिवाइड कर दिया दोनों जगह से, ठीक है। अब मेरा इंटीग्रेटिंग फैक्टर की वैल्यू कितनी होगी, e raise to power one by x d x, यानी कि e raise to power log x, यानी कि सिर्फ एक्स के बराबर। तो सिंपल मेरा सॉल्यूशन क्या होगा यार, यहाँ से y इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर यानी कि x is equal to integration integrating factor into q, और q हमारा ये है, ठीक है। तो ये कितना हो गया log x, x log x d x. ये काफ़ी सिंपल इंटीग्रेशन है, बाय पार्ट से होने वाली है। लॉग एक्स को you put कर दो और एक्स को पुट कर दो अपना यार वी के बराबर। काफ़ी ज़्यादा सिंपल इंटीग्रेशन है। क्या करते हैं यार, हमारा फॉर्मूला क्या होता है बाय पार्ट्स का, integration u v is equal to integration, नहीं actually u integration v minus integration of u dash integration v, जहाँ दोनों मेरे फंक्शंस हैं। तो अगर वही चीज़ को मैं यहाँ लगा दूँ तो मेरे पास आंसर कितना आया, y times x is equal to u की जगह तुम लिख दो लॉग एक्स, और अब मैं ओरली करूँगा, एक्स की इंटीग्रेशन होती है x square divided by two. Similarly इधर जाओ यार, यू की डिफरेंशिएशन वन बाय एक्स और फिर इंटीग्रेशन we यानी कि x square divided by two, और यहाँ लिख दो डी एक्स। तो आंसर कितना आ गया, ये तो आ गया x square into log x divided by two. अब यहाँ देखो यार, एक एक्स कैंसिल हो जाएगा, एक्स बचा, एक्स की integration x square divided by two, but एक टू पहले से है यहाँ पे, ये देखो, तो आ जाएगा x square divided by four minus x square divided by four plus a constant, ये है हमारा वाई एक्स के बराबर। अब यार इस कांस्टेंट को कैसे एलिमिनेट करें, मुझे एक फैक्ट दे रखा है कि टू वाई टू की वैल्यू ये है, तो एक बार पुट करके देखते हैं, वाई की जगह टू डाल देते हैं। उससे पहले हम ना सिर्फ वाई को निकालने की कोशिश करते हैं, Y की वैल्यू कितनी है, x into log x divided by two. यहाँ से आ गया मेरा कितना, सिर्फ x, x क्योंकि x कट गया, x डिवाइडेड बाय फोर, और यहाँ से आ गया c डिवाइडेड बाय x। अब क्या करो, टू को उस साइड ले जाओ क्योंकि टू बाई टू दे रखा है ना, चलो वो रहने दो। तुम एक काम कर सकते हो, कौन सा यार, कि पुट कर दो x की जगह टू। अगर x की जगह तुम टू को पुट करोगे तो y तुम्हें मिल जाएगा ये जो पूरी चीज़ है, टू को नीचे ले जा सकते हो तुम, ठीक है। तो मैंने डाल दिया x is equal to two, तो y at x is equal to two की वैल्यू कितनी होगी, टू अपॉन टू कट गया, यहाँ सिर्फ बचा मेरा सिर्फ log two minus one upon two plus c upon two, x की जगह टू डाला है ना मैंने। अब इसकी वैल्यू मुझे कुछ दे रखी है जो है log of four minus one divided by two. Two क्यों, क्योंकि ये सिर्फ टू बाई टू था, तो सिर्फ वाई टू हो गया मेरा दिस डिवाइडेड बाय टू। अब इन दोनों को कंपेयर कर लो, अपनी सी की तुम्हारी वैल्यू मिल जाएगी। एक तो तुम इसको क्या लिख सकते हो यार, log four divided by two minus one divided by two, ठीक है। अब log फोर को भी मैं क्या लिख सकता हूँ, तुम्हें पता है two log two divided by two, और टू और टू कट गया, minus one divided by two. इसकी वैल्यू कितनी है यार मेरी, इस एक्सप्रेशन के बराबर, यानी कि log two minus half plus c by two. अब यार ये तो यहाँ से कट गया, ये चीज़ यहाँ से, तो c की मेरी सिंपल वैल्यू कितनी आ गई, ज़ीरो, तो c is zero. तो जो मेरा फंक्शन एट दी एंड वो कितना बचा, y is equal to x log x divided by two minus x divided by four. मुझसे पूछा क्या गया है अब, y ऑफ e, तो क्या करो x की जगह तुम पुट कर दो e, तो y ऑफ e की वैल्यू कितनी हो गई, e upon two, log e होता है मेरा one minus e upon four, तो आंसर कितना आ गया यार, ई अपॉन फोर। तो ऐसा ऑप्शन दे रखा है क्या कहीं, ये रहा, C is the correct answer. तो बढ़ते हैं यार अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन्थ अपना। If a curve passes through the point one comma minus two and has slope of the tangent at any point x comma y on it as x square minus two y divided by x, तो मुझसे पूछा है the curve also passes through the point इन चारों में से कोई एक। तो सबसे पहले कर्व की इक्वेशन निकालने की कोशिश करते हैं। मुझसे पूछा है स्लोप ऑफ टेंजेंट यानी कि d y by d x at any x point, मुझे दे रखा है x square minus two y divided by x. यार ये भी एक टिपिकल क्वेश्चन होने वाला है किसका, लीनियर differential equation का। यहाँ से बचा एक्स माइनस कितना, two by x times y, उसको उस साइड ले जाओ तो तुम्हारे पास आ गया d y by d x, ठीक है, plus p times y is equal to q, जहाँ ये हो गया यार मेरा पी और ये चीज़ हो गई मेरी कितनी, क्यू। तो मेरा इंटीग्रेटिंग फैक्टर यार यहाँ से कितना निकलेगा, इधर देखो यार इंटीग्रेटिंग फैक्टर होता है मेरा e raise to power p d x, तो कितना हुआ e raise to power two को बाहर लो one by x d x, तो e raise to power two log x यानी कि एक्स स्क्वायर आएगा वैसे तो आंसर, क्योंकि इसको हम लिख सकते हैं e raise to power log x का स्क्वायर, तो ये कितना आ गया मेरा एक्स का स्क्वायर। तो मेरा क्या सॉल्यूशन क्या होता है यार, Y into I F is equal to integration I F into Q, Q की वैल्यू एक्स डी एक्स। तो ये तो काफ़ी सिंपल इंटीग्रेशन है यार, y into x square is equal to x cube की integration x four divided by four plus a constant. तो इसको और ढंग से लिख देते हैं, तो मेरा y की वैल्यू आ गई x square divided by four plus c divided by x square. अच्छा, तो अब मुझे दे रखा है कर्व वन कॉमा माइनस टू से पास करता है। ये कंडीशन इसलिए दे रखी है ताकि सी को हटा दो। किस पॉइंट से पास करता है यार, वन कॉमा माइनस टू। तो डाल देते हैं यार y की जगह माइनस टू और x की जगह वन, तो minus two is equal to one by four plus c by one. तो यहाँ से सी की भी कुछ ना कुछ यार वैल्यू मेरे को मिल रही होगी, ठीक है। वन बाय फोर को उधर ले जाओ, तो सी की मेरी वैल्यू कितनी आ गई यार, minus two minus one by four. इसको माइनस एट बाय फोर लिख सकते हैं, तो आंसर आ गया minus nine divided by four. तो एट दी एंड मुझे अपना कर्व क्या मिला, सी को हटा देंगे अगर हम, एलिमिनेट हो गया, तो y is equal to x square divided by four और सी की जगह minus nine upon four x square. तो दिस इज द कर्व। अब मुझसे पूछा है क्या इनमें से भी किसी पॉइंट से ये पास करता है, तो ये तो हमें पुट करके ही देखना पड़ेगा, है ना, और तो क्या ही हमारा ऑप्शन है। तो मुझे दे रखा है y is equal to, इस, इस जगह देखो यार, इसको थोड़ा कर देते हैं यार हम हाईलाइट, ठीक है। मुझे दे रखा है y is equal to x square by four minus nine by four x square. तो अगर मैं इसमें रूट थ्री कॉमा जीरो, मेरे को ऐसा लग रहा है, पहले थ्री कॉमा जीरो ही पुट करके देख लेते हैं, ठीक है। तो कितना आ जाएगा यार, y की जगह जीरो, तो जीरो इज इक्वल टू थ्री का स्क्वायर कितना होता है यार, nine divided by four minus nine divided by four into nine, तो nine divided by four minus one upon four zero नहीं होता, ठीक है, ये तो रॉन्ग हो गया। अब root three comma zero put करते हैं, y की जगह जीरो, x की जगह रूट थ्री, तो three by four minus nine into four by three, तो ठीक है, three by four minus three by four zero, ये करेक्ट है। तो इसका मतलब B is the correct answer, it satisfies the curve. तो बढ़ते हैं यार अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, करते हैं सॉल्व क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी को। If y x is the solution of the differential equation d y by d x plus two x plus one upon x into y e raise to power minus two x, फिर मुझे दे रखा है वेयर वाई वन की वैल्यू कुछ ये है e raise to power minus two upon two. तो मुझसे पूछा है वाई ऑफ लॉग टू की वैल्यू क्या है, और ये कुछ डिक्रीजिंग डिक्रीजिंग वाले भी क्वेश्चंस दे रखे हैं। तो करते हैं यार, ये भी एक टिपिकल क्वेश्चन है, d y by d x plus p times y is equal to q का, जहाँ पी और q are functions of x. तो डायरेक्टली अपना क्या निकालते हैं, इंटीग्रेटिंग फैक्टर यहाँ से। तो e raise to power two x plus one upon x कितना, डी एक्स। तो कितना आ गया यार, यहाँ से मेरा आ गया e raise to power two x upon x कितना आ गया, two plus one upon x. तो इसकी इंटीग्रेशन कितनी हुई यार, e, e raise to power यहाँ आ गया सिर्फ टू एक्स माइनस या plus, plus log x, right. इसको हम अलग से कुछ लिख सकते हैं यार, बिल्कुल लिख सकते हैं। इसको लिख सकते हैं e raise to power two x into e raise to power log x, यानी कि मेरा आ गया कितना, x into e raise to power two x, ठीक है। अब ये अच्छी चीज़ इसलिए आई है क्योंकि इंटीग्रेशन में कट जाएगी यहाँ पे। चलो अब सॉल्व करते हैं। इक्वेशन कितना आता है मेरा, y into I F is equal to integration I F into Q D x, right. तो सॉल्व होके कितना आ जाएगा यार मेरे पास, y की जगह y रखो, I F की जगह x into e raise to power two x is equal to x into e raise to power two x into e raise to power minus two x d x. ये आउट कैंसिल आउट हो गया और x की इंटीग्रेशन बहुत सिंपल होती है, x square by two plus a constant. तो मेरी कितनी आ गई कर्व की equation, y into x into e raise to power two x is equal to x square by two plus a constant. अब मुझे दे रखा है y ऑफ वन की वैल्यू है e raise to power minus two upon two, तो y की जगह ये अजीब सी चीज़ डाल दो जो कि कितनी है यार मेरी, e raise to power minus two divided by कितना है यार मेरा यहाँ पे टू, ठीक है, और x की जगह डाल दो वन, तो one into e raise to power two into one two हो गया, ठीक है, ये कैंसिल आउट हो गया, बहुत ही बढ़िया। यहाँ मेरे को कितना मिला यार, x की जगह वन डालना है तो one upon two plus a constant, this is one upon two, तो one upon two one upon two cut गया, मेरे को अपना कॉन्स्टेंट मिल गया विच इज़ ज़ीरो के बराबर, कॉन्स्टेंट ज़ीरो मिल गया। तो मेरा जो कर्व है वो कितना हुआ, y इंटू मल्टीप्लाई हो रहा है मेरा y into x into e raise to power two x is equal to x square by two. इसको और फर्दर तुम क्या लिख सकते हो कि जो मेरा y है सिर्फ उसकी वैल्यू कितनी है, x भी कैंसिल आउट हो जाएगा क्योंकि मेरा, तो x इंटू देखो x upon two e raise to power minus two x उस साइड ले गया मैं, ये आ गया कर्व। अब कुछ बातें दे रखी थी, y ऑफ लॉग टू निकालते हैं पहले, इन दोनों में से अगर कोई नहीं हुआ तो हम ये डिक्रीजिंग इंक्रीजिंग का चेक करेंगे। तो x की जगह डाल दो यार लॉग टू, तो y ऑफ लॉग टू की वैल्यू कितनी हो गई यार, यहाँ मैं लिखूंगा log two divided by two e raise to power कितना है यार माइनस टू इंटू यहाँ आ गया लॉग टू, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं यार फर्दर, जो ये वाली चीज़ है सिर्फ इसको लिख सकते हैं e raise to power log two raise to the power minus two, this is nothing but two, तो two raise to power minus two, ठीक है, वो कितना हो गया यार वन अपॉन फोर हो गया। तो आंसर मेरे को मिल गया लॉग टू अपॉन कितना टू इंटू फोर एट, ऐसा ऑप्शन दे रखा है, लॉग फोर में दे रखा है। तो चलो करते हैं यार, मुझे एक बात बताओ यार, मैं एक चीज़ लिख सकता हूँ, मेरा लॉग फोर होता है यार कितना टू लॉग टू, तो इसको ऊपर टू से मल्टीप्लाई करो नीचे टू से, तो मुझे मिल गया अपना लॉग फोर अपॉन सिक्सटीन। ऐसा कोई वैल्यू दे रखी है यार नहीं, तो ये दोनों गलत है। तो अब मुझे ये डिक्रीजिंग इंक्रीजिंग का चेक करना पड़ेगा। कैसे चेक करते हैं इसको, डिफरेंशिएट करके। तो क्या करो यार, अपनी इक्वेशन नंबर मैं इसको मार्क करता हूँ वन को डिफरेंशिएट करो, तो हमारा कितना निकलेगा यार d y by d x या फिर एफ डैश एक्स। तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई यार, सबसे पहले x by two into differentiation of e raise to power minus two x which is e raise to power minus two x into minus two chain rule से। फिर उसके बाद e raise to power minus two x divided by two और एक्स की डिफरेंशिएशन वन।
अब अगर ये मेरा कुछ इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग के लिए मेरे को greater than equal to zero और वो सब देखने पड़ते हैं, तो इसमें से कुछ कॉमन हम ले सकते हैं क्या यार? हाँ कॉमन तो ले ही सकते हैं, एक तो ये टू और टू कैंसिल आउट हो जाएगा ना यहाँ से, ठीक है। तो अगर मैं e raised power minus two x common लेता हूँ तो वहाँ बचेगा वन बाई टू और यहाँ बचेगा माइनस, माइनस ही रह जाएगा, देखो एक माइनस है, माइनस एक्स, ठीक है। तो अगर ये पूरी चीज़ मेरी कितनी होती है, अगर मैं लिखता हूँ e raised power minus two x half में minus x, if it is greater than zero then it is increasing, if it is less than zero it is decreasing, right. तो अगर ये ग्रेटर देन ज़ीरो है तो इसमें हम देखो वेवी कर्व यूज़ करना है। एक चीज़ ध्यान रखना, यहाँ x माइनस हाफ कर देना तो ये लेस देन ज़ीरो हो जाएगा, और अभी ये इंक्रीजिंग की कंडीशन है मेरी, राइट। तो अगर हम वेवी कर्व अपना प्लॉट करते हैं और यहाँ सिर्फ एक मेरा पॉइंट आने वाला है क्योंकि this is never equal to zero, वो पॉइंट है मेरा हाफ, ये हो गया प्लस, ये हो गया माइनस, मुझे माइनस वाला एरिया लेना है। तो जो मेरा फंक्शन है माइनस इन्फिनिटी से लेकर हाफ तक कर रहा है इंक्रीज, और हाफ से लेकर आगे तक कितना इन्फिनिटी तक कर रहा है डिक्रीज। तो ऐसा कोई ऑप्शन दे रखा है, देखो ये रहा, हाफ से लेकर आगे तक मेरा डिक्रीज कर रहा है, तो this is the correct answer. ये रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि जीरो से नहीं कर रहा, जीरो से देखो अगर यहाँ जीरो है यहाँ वन है तो पहले डिक्रीज फिर इंक्रीज, तो दिस इज द करेक्ट. वैसे तो इन्फिनिटी तक है बट मेरे को कुछ कंडीशंस दे रखी होगी ना, तभी ये वन तक ही लिया है, मतलब तब तक भी इंक्रीजिंग ही होगा ना। तो C is the correct answer. बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अब सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर 21 को। The solution of the differential equation d y by d x is equal to x minus y का होल स्क्वायर, जब मेरे को y at x is equal to one की वैल्यू वन दे रखी है। तो यार ये तो बहुत ज़्यादा ईजी हो गई यार। D y by d x कितना दे रखा है मुझे, मजाक है ये तो, एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर। तो ऐसे केसेस में क्या करा करो, सीधा अपना जो भी a x plus b y दे रखा है put x minus y is equal to t, तो इसको डिफ्रेंशिएट करो तो one minus d y by d x की वैल्यू तुम्हारी आ जाती है यार d t by d x के बराबर। तो यहाँ से तुम्हें कितनी मिल गई यार अपनी d y by d x की वैल्यू, जो कि है one minus d t divided by d x. तो तुम्हारा क्वेश्चन ट्रांसफॉर्म किस में हो गया यार, d y by d x की जगह लिखो one minus d t by, ये डी वाई नहीं है, d t by d x is equal to t square, right. अब तो आई गेस इसकी इंटीग्रेशन तुम कर ही लोगे, उस साइड ले जाओ इस चीज़ को, तो तुम्हारा बच गया d t by d x की value one minus t square. तो इसको वेरिएबल सेपरेबल से सॉल्व करो यार, d t upon one minus t square की integration is equal to d x की इंटीग्रेशन। तो दिस इंटीग्रेशन को सॉल्व कैसे करेंगे यार, one upon two a log of कितना आएगा यार मेरा, ये उल्टा है, a square minus t square है, तो one plus t upon one minus t. फॉर्मूले आर वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। जब नीचे a square minus t square होता है तो लॉग में ऊपर क्या आता है, ए प्लस टी और ए माइनस टी। जब t square minus a square होता है तो तुम्हारे पास, या फिर x square minus a square, तो तुम्हारा आएगा t minus a upon t plus a, ठीक है, या फिर ए माइनस टी मॉड है वो, एनीवेज।
तो इसकी आंसर कितनी आई यार मेरा, एक्स प्लस कॉन्स्टेंट। टी की जगह वापस से हमें क्या डालना था, बैक सब्सटीट्यूट करना था अपना एक्स माइनस वाई को, तो डाल देते हैं। तो एक तो टू को उधर ले जाते हैं, यहाँ मेरा आ गया लॉग ऑफ कितना, one plus x minus y divided by one minus x plus y का ये है मॉड। इसकी वैल्यू कितनी है यार मेरी, टू एक्स प्लस कोई भी कांस्टेंट, ये सी को मल्टीप्लाई करोगे टू से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इट इज़ अ कांस्टेंट। मुझे एक बात दे रखी है कि एक्स की वन पे वैल्यू वाई की भी वन होती है, तो दोनों को वन डाल दो यार, तो यहाँ मेरा कितना बचेगा, यहाँ आ गया log of one plus one minus one upon one minus one plus one, तो at the end log one आ गया जो तो ज़ीरो होता है मेरा। तो यहाँ आ गया टू प्लस सी, तो two plus c is equal to zero, c की वैल्यू यहाँ से कितनी आ गई यार, माइनस टू के बराबर। तो सी की वैल्यू यार मेरी आ गई है माइनस टू, तो जो मेरा कर्व है, जो कर्व ये था वो निकल चुका है, यहाँ माइनस टू डाल दो बस। मुझसे फिर पूछी गई थी कुछ ऐसी वैल्यू, तो चलो वो निकालनी पड़ेगी यार मेरे को, एक्स माइनस वाई तो नहीं होगा, बी करेक्ट आंसर है यार, साफ साफ दिख रहा है। ये देखो अगर मैं सी की जगह डालता हूँ माइनस टू, तो it is nothing but two को भी कॉमन ले लो, यहाँ आ गया two of x minus one. अब क्वेश्चन में देखो यार ये क्या दे रखा है, ये देखो one minus x plus y, तो समथिंग इज डेफिनेटली wrong. देखो यहाँ तो एक्स माइनस वन ही आने का, तो ये एक्स माइनस वन ही है, तो ये ऑप्शन तो कतई गलत है, तो दिस इज़ करेक्ट। अब देखते हैं ये जो मैंने इंटीग्रेशन तुम्हें बताई है one minus x plus y, तो वन प्लस टी है ऊपर, बट हाँ यार अगर मैं कभी भी करता हूँ a square minus t square की इंटीग्रेशन डी टी में, तो ऊपर वन प्लस टी तो आता है। इसको सॉल्व करके देखते हैं यार, कोई डबल थॉट्स नहीं चाहता मैं। तो यहाँ आ गया डी टी, इसको लिख सकता हूँ कितना, one plus t into one minus t. इसको मैं ऊपर लिख सकता हूँ, टू को मल्टीप्लाई और डिवाइड कर सकता हूँ, टू की जगह लिख दो one plus t plus one minus t divided by ये। हाँ यार ठीक है यार ये भी, तो दोनों टाइम मेरी यही तो इंटीग्रेशन आएगी। पहली आएगी कितनी यार, one log of one minus t, और वो माइनस में आएगी, ठीक है, प्लस कितनी आएगी मेरी log of one plus t. तो आंसर कितना हुआ, log of one plus t upon one minus t. सही तो लिखा यार मैंने यहाँ पे, ठीक है, <laughs> डाउट नहीं होना चाहिए। तो this is correct, one plus t, और टी की जगह मैंने क्या पुट किया था यार, एक्स माइनस वाई ही पुट किया था टी की जगह यार। देखो one minus d y by d x, d t by d x, d t d y by d x is one minus d t by d x, correct. उसको इधर ले जाओ, इसको ले जाओ, वन माइनस टी स्क्वायर, सब कुछ तो सही है यार। तो एक्स माइनस वाई, तो हाँ दिस क्वेश्चन इज रॉन्ग, फिर तो इसका तो यही मतलब हुआ ना यार मेरा। देखो एक्स भी सब कुछ सही है मेरा, ठीक है, तो दिस इज रॉन्ग। ये आना चाहिए one plus x minus y, और नीचे कितना यार, one minus x plus y आएगा नीचे, ठीक है, one minus x plus y, क्योंकि एक्स माइनस वाई मेरा टी के बराबर है। तो लेट्स चेंज दिस थिंग, क्योंकि क्वेश्चन ही अलग बना देगा ना यार ये चीज़ तो। ये हटाओ, यहाँ आएगा मेरा कितना माइनस, और यहाँ आ जाएगा मेरा प्लस। इसको करते हैं अपना change, one plus x minus y और वन माइनस एक्स प्लस वाई आएगा यहाँ, ठीक है, वन माइनस एक्स और उसको हम कर देंगे प्लस।
y, ठीक है। तो this is the correct answer, B is the correct answer. तो बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अब सॉल्व करते हैं यार क्वेश्चन नंबर 22 को। अगर मेरा y is equal to f x is the solution of the differential equation dy by dx is equal to tan x minus y times sec square x such that x is equal to 0 पे y की वैल्यू आ रही है 0, तो मुझसे पूछा है y of minus pi by four की कितनी आखिरकार वैल्यू होगी। करते हैं सॉल्व, वही टिपिकल तुम्हारा क्या आ रहा है linear differential equation dy by dx, वहाँ तुम लिख सकते हो कितना tan x into sec square x into तुम लिखोगे minus y into sec square x, ठीक है। उस साइड इसको इधर इस साइड ले आओ तो तुम्हारे पास आ गया d y by d x plus p y, जहाँ पी है sec square x, p times y is equal to q, और क्यू है मेरा tan x into sec square x, ठीक है। अब यार क्या सॉल्व करना है यार हमें, हमें निकालना है सबसे पहले अपना क्या इंटीग्रेटिंग फैक्टर। तो I F की वैल्यू मेरी कितनी हो जाएगी, ई रेस टू पावर कितना पी डी एक्स, तो आ गया e raise to power sec square d x, यानी कि कितना आ गया यार e raise to power tan x, ठीक है। तो हमारा जो सॉल्यूशन होता है वो क्या होता है यार, वो होता है y इंटू I F, तो e raise to power tan x is equal to integration I F e raise to power tan x into q, q है मेरा tan x into sec square x d x. इसकी इंटीग्रेशन बहुत सिंपल है यार, सीधा सीधा तुम क्या करो tan x को टी पुट करना है तुम्हें, सच that तुम्हारा जो सेक्स स्क्वायर एक्स है डी एक्स है वो बन जाएगा डी टी के बराबर। तो ये चीज़ बन गई यार डी टी, ये है टी, ये है e raise to power t, तो the integral converts into e raise to power t into t into d t. यहाँ तो एज इट इज तुम क्या लिखोगे अपना y into e raise to power tan of x, ठीक है। अब इसकी इंटीग्रेशन यार मैं बहुत बार बता चुका हूँ, जो अलग से मैं फॉर्मूला तुम्हें बता रहा था उससे तुम सॉल्व कर सकते हो कैसे। E raise to power t by part की जरूरत नहीं होती, ठीक है। इंटू मुझे बताओ टी की डिफ्रेंसिएशन कितनी होती है, वन, वन ऐड किया है तो सब्ट्रैक्ट भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो सब्ट्रैक्ट कर दिया डी टी। अब देखना इसकी डायरेक्ट इंटीग्रेशन अब मैं कैसे लिखता हूँ, इसकी इंटीग्रेशन मेरी हो जाएगी e raise to power t into t minus e raise to power t, ठीक है। अब तुम खुद सोचना मैंने इसकी इंटीग्रेशन ऐसी क्यों लिखी है, तुम बाय पार्ट से कंफर्म भी कर सकते हो, बहुत बार मैं पढ़ा चुका हूँ ये, ठीक है, मतलब कहीं ना कहीं इंटीग्रेशन में आता जाता है। तो इसके बाद इसमें है प्लस अ कांस्टेंट, टी की कोई ना कोई वैल्यू दे रखी होगी जो कि है मेरी, मैंने पुट किया था tan x, ठीक है। टी की जगह वापस से डाल दो tan x, तो y into e raise to power tan x की वैल्यू कितनी हो गई, e raise to power tan x, यहाँ से एक तो ये लिखो, ये टी माइनस वन था तो कितना आ गया tan x minus one plus a constant. तो मेरे y की वैल्यू यार यहाँ से कितनी हो जाएगी यार, मुझे मिल गया अपना y is equal to tan x minus one, मैंने e raise to power tan x को डिवाइड कर दिया, plus c into e raise to power minus tan x, ठीक है। अब मुझे कुछ कंडीशन दे रखी है कि y ज़ीरो ज़ीरो है, तो डाल दो x की जगह ज़ीरो, तो यहाँ मिल जाएगा मुझे y at x is equal to zero is equal to zero minus one plus c e raise to power zero, तो यानी कि e raise to power zero होता है वन, तो c की वैल्यू मुझे दे रखी है ज़ीरो, तो c की वैल्यू मुझे यहाँ से क्लियरली कितनी मिल सकती है यार, वन के बराबर।
तो क्या मुझे अपना वो मिल गया फंक्शन? बिल्कुल, y की वैल्यू आ गई tan x, ठीक है, माइनस वन प्लस वन, तो यानी कि e raised power tan x minus में, इसको डिनोमिनेटर में भी लेकर जा सकते हो अगर तुम्हें प्लस में चाहिए तो। मुझसे पूछा क्या गया यार, y of minus pi by four, तो क्या करो x की जगह माइनस पाई बाय फोर डाल दो, तो y of minus pi by four, tan of minus pi by four क्या होता है, माइनस वन, तो minus one minus one plus e raised power minus into minus one यानी कि प्लस वन, तो this is what e minus two, this is e minus two, ऐसा ऑप्शन दे रखा है, हाँ, C is the correct answer. बढ़ते यार अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अब सॉल्व करते हैं अपना question number 23। Let y is equal to y x be the solution of the differential equation dy by dx plus p times y is equal to q की फॉर्म में है और y 0 1 दे रखा है। तो मुझे कुछ रिलेशंस बताने हैं y पाई बाय फोर और y dash minus pi by four के बारे में। तो सबसे पहले तो अपना y निकाल देते हैं, फिर y डैश फटाफट से मुझे अपना मिल जाएगा इंटीग्रेटिंग फैक्टर कितना है, वो है e raise to power p d x, यानी कि e raise to power tan x d x, यानी कि कितना e raise to power tan x, tan x की इंटीग्रेशन होती है लॉग सेक एक्स, तो e raise to power log of sec x d x मतलब लॉग सेक एक्स, तो सिर्फ आंसर आ गया कितना, सेक ऑफ एक्स। तो मेरा सॉल्यूशन कितना होता है, y इंटू आई एफ, यानी कि y into sec x is equal to integration of what, I F की वैल्यू तुम लिखोगे सेक एक्स के बराबर, ठीक है। और इसके बाद क्यू की जगह तुम क्या लिखोगे यार, क्यू तो मुझे दे रखा है two x plus x square tan x, right. यहाँ तुम लिख दोगे कितना यार, डी एक्स, और तो कुछ कर नहीं सकते हैं, राइट। तो अब इसकी इंटीग्रेशन करना तो एक टास्क है। अगर मैं tan x को टी पुट भी करूँ तो मतलब sec square x tan x कुछ कुछ सीन बन रहा है यार। यार एक कमाल की चीज़ दिखाता हूँ, इसकी इंटीग्रेशन कुछ ना कुछ तरीके से तो हो ही सकती है, ठीक है। या तो तुम बाय पार्ट्स लगा दो सिर्फ इसमें, या बाय पार्ट्स लगा दो सिर्फ इसमें, इस चीज़ में सेक एक्स tan x और एक्स स्क्वायर में। बट मैं तुम्हें बताऊंगा कि ज़्यादा ओरली थोड़ी इंटीग्रेशन करने की कोशिश करना। मुझे अपना फंक्शन क्या दे रखा है, two x times sec x, ठीक है, फिर plus x square times sec x into tan x, ठीक है। मुझे एक बात बताओ, इसको मैं ये लिख सकता हूँ sec x into differentiation of d by d x of x square, क्योंकि मुझे समझ आ रहा है ये एक्स स्क्वायर की डिफरेंशिएशन है। प्लस मैं यहाँ क्या लिख सकता हूँ, x square into differentiation of sec x, क्योंकि सेक एक्स की डिफरेंशिएशन कितनी होती है, sec x tan x, right. क्या तुम्हें बात समझ आ रही है? तो ये बेसिकली क्या है यार, फर्स्ट फंक्शन सेकंड फंक्शन की differentiation, second function first function की differentiation. This is product rule जो हमने सबसे पहले पढ़ा था डिफरेंशिएशन में। तो it is d by d x of कितना आ गया, एक्स स्क्वायर सेक एक्स। अब तुम बोलोगे यार यार तुमने कैसे सोचा यार ये भैया, तो यार ये प्रैक्टिस से और एक्सपीरियंस से ही आता है बेसिकली। तुम जितने लोड्स ऑफ क्वेश्चंस करोगे तो तुम्हें ये चीज़ें ना दिखनी शुरू हो जाएगी, ठीक है। जैसे मान लो तुम्हें दे रखा होगा अगर x cos x plus sine x, तो समझ जाओ यार ये कितनी एक्स साइन एक्स की डिफरेंशिएशन है, मतलब वो मन में करने की कोशिश किया करो, तुम्हें समझ आना शुरू हो जाएगा। तो ये ये है ना, तो बस इसकी जगह मुझे क्या लिखना है यार, यहाँ मैं लिखूंगा d by d x of what, x square into sec x, और यहाँ वापस से कितना यार डी एक्स, तो d x d x cancel, d of this सिर्फ मेरा इंटीग्रेशन कितनी आ गई, x square into sec x plus a constant is equal to ये है मेरा वाई सेक एक्स के बराबर, राइट। यहाँ से मुझे अपना वाई मिल जाएगा यार, वाई की वैल्यू कितनी है, x square plus c cos x. मैंने क्या किया यार, सेक एक्स, इसको एक तो कांस्टेंट चेंज कर देते हैं के, तो के कॉज एक्स एक ही बात है, कांस्टेंट है, ठीक है। अब इस के को एलिमिनेट करना है, गिवन दैट वाई जीरो मेरा वन है, तो एक्स को जीरो डालो, वाई की वैल्यू आ जाएगी वन, तो यहाँ आ गया वन, एक्स की जगह जीरो डाला, कॉस जीरो होता है वन, तो वन की वैल्यू के, तो के बेसिकली मेरा कितना आ गया वन के बराबर। तो जो मेरा फंक्शन है वो कितना मिल गया मेरे को, y is equal to x square plus सिर्फ कॉज एक्स, ठीक है। अब कुछ कुछ बातें दे रखी है, पर सारी मुझे एट द एंड देखो हर ऑप्शन में y dash pi by four है और y dash minus pi by four है, ठीक है, हर ऑप्शन में, ठीक है। तो तुम क्या निकालो अपना सबसे पहले तो y डैश, वाई डैश की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहाँ से आ जाएगा two x plus cos x के डिफ्रेंसिएशन माइनस साइन एक्स। अब मुझे ये बताओ यार, y dash of pi by four भी निकाल लो तुम, उसकी वैल्यू कितनी आ गई, एक्स की जगह पाई बाय फोर डाला तो टू पाई बाय फोर यानी कि पाई बाय टू, साइन की जगह पाई बाय फोर डाला तो वन बाय रूट टू, ठीक है। अब मुझे बताओ y dash of minus pi by four भी मुझसे पूछा गया था, तो उसकी वैल्यू कितनी हो गई, माइनस पाई बाय टू, और वहाँ से प्लस हो जाएगा plus one by root two, right, क्योंकि पहले से माइनस है। अब कुछ कुछ ना चीज़ें दे रखी है मुझे, मुझे ये बताओ, मेरे को बी ऑप्शन सही लग रहा है क्योंकि अगर मैं दोनों को सब्ट्रैक्ट करूं, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करूं तो pi by two minus minus pi by two आ गया मेरा पाई, और minus one by root two minus minus one by root two आ गया मेरा minus two, two by root two basically, which is root two. तो B is the correct answer. तो बढ़ते हैं यार अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, सॉल्व करते हैं अपना question number 24। If dy by dx plus three by cos square x times y is equal to one upon cos square x, जहाँ x यहाँ से लेकर यहाँ तक बिलोंग करता है, और y पाई बाय फोर की वैल्यू फोर बाई थ्री दे रखी है, तो y of minus pi by four मुझे निकालना है, ठीक है। तो सॉल्व करते हैं यार इस चीज़ को अपना, इसको मैं लिख सकता हूँ कितना यार, dy divided by d x. एक तो ऑप्शन कितने गंदे दे रखे हैं यार, देखो ई रेस टू पावर में आ रहे हैं, यहाँ तो कुछ नामो निशान ही नहीं है ई रेस टू पावर का, ठीक है। वैसे क्वेश्चन रॉन्ग भी हो सकता है, प्रिंटिंग रॉन्ग, बट कोई नहीं। इसको तुम लिख सकते हो d y by d x plus p times three sec square times y, क्योंकि मैंने ऊपर ले जाके सेक्स स्क्वायर एक्स बना दिया, इज इक्वल टू कितना यार मेरा sec square x which is equal to q and this thing is p. तो मुझे बताओ इंटीग्रेटिंग फैक्टर यहाँ से मुझे कितना मिल जाएगा, वो होता है e raise to power integration p d x, यानी कि e raise to power three into sec square x d x, यानी कि आ गया मेरा सिर्फ integrating factor e raise to power three tan x, right, कितना थ्री टैन एक्स। तो इसको सॉल्व करते हैं यार फर्दर, मुझे कितना मिल जाएगा, मेरी जो इक्वेशन होती है वो होती है y into integrating factor is equal to what, integration of integrating factor जो है e raise to power three tan x into q, और क्यू मेरा कितना है यार sec square x d x.
अब इसकी इंटीग्रेशन तो काफ़ी ज़्यादा फट्टू है यार, तो मैं लिटरली क्या करना है, बस क्या करो थ्री टैन एक्स या फिर सिर्फ टैन एक्स को भी वैसे पुट कर सकते हो sec square x d x, तो दोनों ही चीज़ें तुम कर सकते हो सॉल्व, वही करके देखते हैं। वैसे तो अगर मैं सिर्फ यहाँ पुट करता हूँ कितना टैन एक्स को पुट कर दो अपना टी, तो तुम्हें अपना मिल जाएगा कितना sec square x d x is equal to what d t के बराबर। तो this becomes what, this becomes e raise to power three t into यहाँ आ गया मेरा डी टी, जिसकी सिंपल इंटीग्रेशन होती है कितनी, e raise to power three t divided by three plus constant. वापस से इसकी जगह क्या डाल दो टैन एक्स, तो e raise to power three tan x divided by three plus a constant. इसकी वैल्यू कितनी है y into e raise to power three tan x. अब क्या करो, इसको फर्दर सिंप्लीफाई करने के लिए y को लिख दो सिर्फ कितना यार one upon three plus c upon या फिर c into e raise to power minus three tan x भी तुम लिख सकते हो। अब हमें पुट करना था y पाई बाय फोर, मुझे दे रखा है फोर बाय थ्री, तो कांस्टेंट को एलिमिनेट करते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा यार y of pi by four which is equal to four by three is equal to what one by three plus c into e raise to power minus three into tan pi by four कितना होता है यार मेरा tan pi by four is one. तो ये वैल्यू मिल गई मेरे को, इसकी वैल्यू है फोर बाय थ्री के बराबर। तो इसको सिंप्लीफाई करते हैं, वन बाय थ्री को उधर ले जाओ थ्री बाय थ्री, यानी कि वन की वैल्यू है c into e raise to power minus three. तो मुझे अपना कांस्टेंट मिल गया यार, मुझे अपना कांस्टेंट मिल चुका है one upon e cube, actually सिर्फ ई क्यूब के बराबर। तो अब यार मेरा कर्व कितना हो गया यार, यहाँ से देखते हैं अपने इस कर्व को और सी की वैल्यू कर देते हैं इस चीज़ में पुट। मुझे मिल गया y is equal to one by three plus यहाँ लिख दूंगा e cube into e raise to power minus three tan x. वैसे थ्री माइनस थ्री कॉमन ले सकते हो और वन माइनस टैन एक्स, तो e raise to power three और e raise to power minus three tan x को भी मैं लिख सकता हूँ थ्री को कॉमन लेके one minus tan x. Anyways मुझे निकालना है e raise y minus pi by four, तो चलो यार वो निकालते हैं। यहाँ से मेरे को मिल जाएगा y of minus pi by four की वैल्यू कितनी, वन डिवाइडेड बाय थ्री, यहाँ पे आ गया प्लस ई क्यूब और एक्स की जगह माइनस पाई बाय फोर, यानी कि यहाँ आ गया e raise to power minus three into minus pi by four which is equal to what minus one, तो minus three into minus one which is equal to plus three. तो यहाँ ई सिक्स आ गया ना, तो आंसर कितना मिल गया one by three plus e raise to power six, जो गंदे से आंसर नहीं थे, ये रहा, A is the correct answer. तो बढ़ते हैं यार अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, सॉल्व करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। अब the curve among the family of curves represented by the differential equation x square minus y square times dx plus two x y dy is equal to zero which passes through one comma one, ये कैसा टाइप का कर्व होने वाला है। तो Differential Equation को सॉल्व कर दो, ये उस टॉपिक का क्वेश्चन है formation of differential equations types का। तो ये आ गया x square minus y square times what d x is equal to, उस साइड ले जाओ माइनस टू एक्स वाई, कितना आ गया डी वाई। तो यहाँ से मुझे अपना d y divided by d x मिल गया जो कि है y square minus x square. मैं माइनस साइन को एब्जॉर्ब कर रहा हूँ, अपॉन कितना आ गया मेरा टू एक्स वाई।
तो ये तो काफ़ी यार टिपिकल क्वेश्चन है। किस चीज़ का टिपिकल क्वेश्चन है? Homogeneous linear differential equation. तो यहाँ मैं पुट करूँगा y is equal to m x. ऐसा क्यों? ऊपर की डिग्री टू टू तो टू हो गई, यहाँ की वन वन टू हो गई यहाँ पे, ठीक है। तो y m x put करते ही मेरा जो d y by d x है वो कितना बन जाता है, m plus x d m by d x. और उस साइड क्या सीन आ जाएगा यार, मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ m square minus one upon two m. तुम समझ सकते होगे क्यों। देखो यार ये बनता कितना है यार मेरा एम स्क्वायर एक्स स्क्वायर, क्योंकि एम एक्स है ना, minus x square upon two into x into m x, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर कट गया हर जगह से, राइट, तो नीचे टू एम बचा। अब क्या करो यार, इस चीज़ को मैं क्या लिख सकता हूँ यार, x times d m divided by d x की वैल्यू कितनी आ गई, m square minus one upon two m minus m. तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई further, m square minus one minus two m square, ये माइनस में है ना, हाँ राइट, अपॉन टू एम। इसकी वैल्यू है x d m by d x. फिर से अरेंज करते हैं, x into d m divided by d x की वैल्यू कितनी आ गई, यहाँ से तुम लिख सकते हो minus m square minus one, minus को कॉमन लो, m square plus one upon two m. काफ़ी बेसिक इंटीग्रेशन आने वाली है यार इसकी, तो कैसे करके देखते हैं, एम को एम के साथ रख लो, डी एम के साथ, और सारे एक्स को डी एक्स के साथ। तो मेरा आ गया two m times d m upon m square plus one, जिसकी सीधी सीधी इंटीग्रेशन है log m square plus one is equal to minus d x times x है, राइट। अब अगर तुम इसको टी पुट करते हो, ये डी टी है, तो ये कितना आ गया यार डी टी बाई टी, तो आंसर आ गया लॉग टी। तो मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ, यहाँ आ गया कितना मेरा log of m square plus one is equal to minus of log x. Log c x भी लिख सकते हो तुम सीधा, तो मैं लिख देता हूँ लॉग सी एक्स के नहीं, ये है एक्स। इसको उस साइड ले जाओ तो तुम्हें मिल गया अपना कितना यार, लॉग ऑफ एम की जगह अब डाल दो यार y square by x square plus one. ये मल्टीप्लाई किससे हो रहा है यार मेरा कितना, सी एक्स से। इसकी वैल्यू कितनी है हमारी जीरो, तो e raise to power zero यानी कि वन, तो मैं लिख सकता हूँ वाई स्क्वायर प्लस अपना x square divided by x square into c x, इसकी वैल्यू है मेरी वन के बराबर। एक्स को भी काट दो तो y square plus x square times मेरा है यहाँ c upon x is equal to कितना है यहाँ, यहाँ तुम डाल दो कितना, ये तो वन ही है ना, राइट। तो इधर भी तुम डाल सकते हो, एक्स को उस साइड ले जा सकते हो एक्चुअली ना, तो ये काम करते हैं हम, एक्स को ले जाते हैं उस साइड अपना। तो यार ये तो साफ साफ दिख रहा है एक सर्कल की इक्वेशन है, तो ऑप्शन में देखते हैं, एलिप्स नहीं है भाई, देखो दो ऑप्शन है पर सर्कल के, ए या सी। तो अगर जल्दबाजी में मेंस में टाइम नहीं बच रहा तो इन दोनों में से किसी पे भी कर दो यार अपना, मतलब तुक्का तुम भेड़ सकते हो। और उसमें भी तुम किस पे तुक्का भेड़ सकते हो, क्योंकि वाई की और कोई टर्म नहीं है, तो तुम क्या कर सकते हो, a circle with centre on, मतलब मेरा वाई माइनस जीरो ही आएगा। तो जो दूसरा मेरा पॉइंट है ये समझ लो एच कॉमा जीरो कोई सेंटर है, तो centre on the x axis, तो मैं इस पर अपना दाव लगा रहा हूँ, इसको सॉल्व करके देखते हैं, ए मेरा करेक्ट होना चाहिए, ठीक है। मुझे दे रखा है यार ये वन कॉमा वन से पास कर रहा है, तो सी की वैल्यू निकाल देते हैं दोनों में वन डाल के, तो कितना आ गया यार c times one plus one is equal to one, तो सी की वैल्यू आ गई वन अपॉन टू यानी कि हाफ, तो c is equal to half, इस हाफ को भी उधर ले जाओ, तो मेरे कर्व की इक्वेशन कितनी है, y square plus x square is equal to two x.
इसको सेंटर रेडियस फॉर्म में लाओ तो वाई स्क्वायर प्लस यहाँ मैं लिखूंगा x square minus two x is equal to zero. फिर मैं प्लस वन प्लस वन कर रहा हूँ तो तुम क्या लिख सकते हो यार यहाँ पे एक्स माइनस वन का whole square plus y minus zero का होल स्क्वायर, मैं कह नहीं रहा था ऐसे ही कुछ आएगा, is equal to one square. तो it is a circle with centre one comma zero and radius one. तो centre one comma zero, one comma zero lies on the x axis. तो देखो यही A is the correct answer. तो करते हैं यार अपना अगला क्वेश्चन। अब सॉल्व करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स। मुझे दे रखा है एफ एक डिफरेंशियल फंक्शन है such that f dash x की वैल्यू है seven minus three by four f x upon x, जहां दे रखा है x is greater than zero and f of one की वैल्यू फोर के बराबर नहीं है। तो मुझसे पूछा गया है limit x tending to zero x times x times f of one by x की वैल्यू कितनी होगी। ठीक है, तो पहला ऑप्शन क्या है, exist and equal to four by seven. दूसरा है कि इसकी वैल्यू चार के बराबर होगी। तीसरा कि ये लिमिट एग्जिस्ट ही नहीं करती। और चौथा है कि आंसर है ज़ीरो। तो इसको हम सॉल्व करते हैं यार। ये बेसिकली यार ये Differential Equation का क्वेश्चन कैसे में है, अगर तुम्हारा एफ एक्स क्या है, वाई है, तो तुम यहाँ लिख सकते हो ना यार ये y dash is equal to seven minus three y divided by four. तो basically this is d y divided by three x d x plus three by four times y is equal to seven. ठीक है, तब तुम्हें पता है यार कि ये जो चीज़ है ये है मेरा पी, ये है मेरा क्यू, तो हमारा इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालना भी कोई बड़ा काम तो है नहीं। वो हो गया ई रेस टू पावर हमारा पी डी एक्स, यानी कि ई रेस टू पावर यार थ्री बाय फोर एक्स भी तो होना चाहिए, यहाँ कुछ गलत किया मैंने, ये देखो हाँ एक्स भी तो यार, ये तो मिस ही कर दिया, बहुत गलत बात। ये है फोर एक्स, तो three by four x d x, तो ये कितना आ गया यार e raise to power three by four log x, यानी कि इसको हम लिख सकते हैं e raise to power log x raise to the power three by four, उसको हम लिख सकते हैं, ये तो पूरी चीज़ एक्स हो गई, तो x raise to power three by four. अब इंटीग्रेटिंग फैक्टर पड़ा है तो अपना सीधा सॉल्यूशन लिखते हैं y into integrating factor is equal to integration of integrating factor into q, q की वैल्यू है सेवन और यहाँ लिख दो डी एक्स। तो इसका आंसर कितना आ गया यार, ये हो गया y into x raise to power three by four. इसकी इंटीग्रेशन बहुत सिंपल, सेवन को बाहर लो, इसकी तो I guess <laughs> तुम कर ही सकते हो, कितना x raise to power three by four plus one upon three by four plus one, तो यानी कि seven by four upon seven by four, यहाँ से सेवन सेवन भी कैंसिल हो गया, यहाँ लिख दो सी। अब क्या करो, x raise to power three by four को उस साइड ले जाओ तुम अपना, ठीक है, तो कितना बचेगा यार तुम्हारे पास, तुम्हारे पास वाई आ गया, वाई की वैल्यू कितनी आ गई यार, four x plus c upon x raise to power three by four. अब इस सी की वैल्यू हमें निकालनी है, बट they रखी है, कुछ भी नहीं दे रखा यार मेरे को तो। देखो बस ये फंक्शन आ गया, अब कोई कंडीशन तो दे नहीं रखी कि y at this is equal to this, तो सी का क्या करे, एक बारी के लिए इसको छोड़ दो। ये बेसिकली कितना है यार मेरा y के बराबर है, यानी कि y मेरा था एफ एक्स, तो मुझसे पूछा है लिमिट कितना x into f of one by x. सबसे पहले हम निकालते हैं अपना f of one by x. कैसे निकालेंगे? जहाँ जहाँ यहाँ x दिख रहा है वहाँ x की जगह वन बाय एक्स डाल दो, तो आंसर आ गया कितना, फोर बाय एक्स प्लस वहाँ आ गया c x raise to power three divided by four, right. तो मुझे बताओ x into f one by x क्या होगा, फिर हम उसकी लिमिट लगाएंगे यार एक्स टेंडिंग टू जीरो, इसकी वैल्यू होगी x से मल्टीप्लाई कर दो तो four plus c times x raise to power seven by four. अब मुझे निकालना था इसमें कितना, limit x tending to zero, तो x की जगह जीरो डाल दो तो तुम्हें अपना आंसर बहुत ही आराम से मिल गया जो कि है फोर। तो इसका मतलब B is the correct answer, very simple. करते हैं अपना अगला क्वेश्चन। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 27 की तरफ। The solution of the differential equation x dy by dx 2y x square with y1 is equal to 1। यार वही घिसे पिटे क्वेश्चन दे देते हैं, ये तो cbse बोर्ड लेवल है कसम से, linear differential equation cbse board level है। तुम सीधा लिखो यहाँ dy by dx plus two upon x times y is equal to x square upon x, यानी कि सिर्फ x। तुम्हें पता है तुम्हारा इंटीग्रेटिंग फैक्टर कितना आएगा यार, वो आएगा e raise to power two by x d x, यानी कि टू लॉग एक्स, यानी कि एक्स स्क्वायर। डायरेक्ट लिख रहा हूँ यार मैं, बहुत हो गया है <laughs> तब से आए जा रहे हैं क्वेश्चन। तो मेरा सॉल्यूशन होता है y into I f is equal to integrating I f into x d x, ठीक है। तो तुम्हारा आंसर आ गया y x square is equal to x four by four plus c. ये एक्चुअली एग्जैक्ट ऐसी differential equation कितनी बार आ चुकी है यार, और मेरा आंसर ये होगा, मैं पहले ही बता देता हूँ तुम्हें <laughs> ये मेरा आंसर है जितना मुझे लगता है, ठीक है। कितना x four by four plus three by है, मैं इस पर अपना वो लगा रहा हूँ, दाव लगा रहा हूँ, ये तो कितनी बार सॉल्व हो चुका है, ठीक है, इसके जैसा ही। तो मेरा y कितना आ गया, वो आ गया एक्स स्क्वायर बाय फोर, ठीक है, plus c divided by x square. मुझे दे रखा है वाई वन की वैल्यू वन है, तो निकालते हैं यार y one is equal to one by four plus a constant, इसकी वैल्यू वन है, तो मुझे यहाँ से c की वैल्यू कितनी मिल गई, थ्री बाय फोर, ठीक है। तो मैं सही कह रहा था ना यार, मेरा कर्व आ गया ना मेरे पास, कितना आया y is equal to x square by four plus c की वैल्यू है three by four x square. तो ऐसा कोई वैल्यू दे रखी है, हाँ ये B is the correct answer. तो बढ़ते हैं यार अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। सॉल्व करते हैं अपना question number 28। If cos x d y by d x minus y sine x is equal to six x, जहां मेरा x लाई करता है जीरो से लेकर पाई बाय टू तक, and y of pi by three की वैल्यू है zero, then y of pi by six मुझसे पूछा गया है। अगेन यार वही लीनियर differential equation, कुछ बढ़िया दे दो प्लीज़ JEE Mains. यहाँ आ गया माइनस टैन एक्स, ठीक है, कितना टैन एक्स इंटू वाई, तो ये मेरा पी है, is equal to six x, मैं सेक एक्स लिख देता हूँ यार यहाँ पे, six x into sec x, कोई प्रॉब्लम इस चीज़ में नहीं। अब इसके बाद क्योंकि कॉस उधर चले गया, तुम्हारा इंटीग्रेटिंग फैक्टर कितना होगा यार, e raise to power p d x, यानी कि minus tan x d x, यानी कि कितना आ जाएगा e raise to power minus log sec x. तो बेसिकली इसको लिख सकते हैं प्लस लॉग कॉस एक्स, ठीक है, तो e raise to power log of cos x, तो इसका आंसर कितना आ गया यार, मेरा इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ गया सिर्फ कॉज एक्स के बराबर। मेरा सॉल्यूशन क्या होता है यार, यहाँ देखो y इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर यानी कि cos x is equal to integration of I F कितना है मेरा यार, कॉज एक्स इंटू क्यू कितना है यार, सिक्स एक्स सेक एक्स। बहुत कितनी सिंपल इंटीग्रेशन, क्योंकि सेक एक्स और कॉज एक्स कट गया, सिक्स एक्स की इंटीग्रेशन कितनी होती है six x square divided by two यानी कि three x square plus a constant. ये कितना आ गया मेरा y into cos of x, right. अब इस सी को एलिमिनेट करना है, मुझे दे रखा है y pi by three zero है, तो निकालते हैं यार, यहाँ लिख देते हैं y at pi by three, ठीक है। तो कॉस पाई बाई थ्री कितना होता है, कॉस सिक्सटी यानी कि हाफ। तो इसमें मेरे को x की वैल्यू कितनी दे रखी है यार, मतलब ऑफकोर्स पाई बाई थ्री है, तो three into pi square by nine plus a constant, ठीक है। एक चीज़ ये दे रखी है, तो y पाई बाई थ्री की मुझे वैल्यू दे रखी थी कितनी, ये जीरो है, तो इसकी जगह अगर मैं इसको काट के जीरो लिख दूँ तो दिस थिंग इक्वल्स जीरो, तो c equals minus pi square by three, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट चीज़। तो यहाँ से मेरे को अपना फंक्शन कितना मिल गया, y is equal to, एक, एक तो क्या कर सकते हैं हम, उस साइड सेक एक्स लेकर जा सकते हैं, ठीक है। यहाँ आ गया three x square minus pi square by three, ठीक है, सी की जगह डाला है मैंने, ठीक है। अब मुझसे पूछा है y of pi by six, तो निकाल लेते हैं यार, वो भी ईजी है। y of pi by six की वैल्यू सेक पाई बाई सिक्स यानी कि सेक थर्टी, कॉस थर्टी कितना होता है मेरा root three by two, sec thirty कितना होगा two by root three, right. तो यहाँ मैं अगेन पाई बाई सिक्स डाल रहा हूँ, तो three into pi square by thirty six minus pi square by three. अब ये चीज़ हो गया कितना, पाई स्क्वायर बाई ट्वेल्व, इसको भी तुम लिख सकते हो four pi square by twelve, तो minus three pi square by twelve एक बार लिख देते हैं, is equal to two by root three into minus three pi square by twelve, right. ये कट के हो गया मेरा फोर, तो मेरा आंसर बचा minus two pi square by four root three, और ये मेरा आंसर कितना आ गया minus pi square by minus pi square by two root three. क्या ऐसा ऑप्शन दे रखा है यार, ये रहा, तो D is the correct answer. बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अब सॉल्व करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन्थ। अगर मेरा y y x is a solution of the differential equation x d y by d x plus two y is equal to x square satisfying y at x is equal to one की वैल्यू वन है, तो y at हाफ पूछा है मुझसे। अगेन लीनियर differential equation, तो तुम लिखोगे अपना d y by d x plus p times तुम्हारा कितना है y is equal to q. एक सेकंड यार, ये सेम क्वेश्चन तो ऊपर दे रखा था, x d y by d x plus two y is equal to x square, यही था हंड्रेड। ओ भाई साहब कितना रिपीट मारेंगे JEE Mains, ये है मेरा, तो सीधा इसका सॉल्यूशन टेप देते हैं यार, और सी में लिखते हैं अभी के लिए, ठीक है। उसके बाद अपनी कंडीशन देखेंगे कि कंडीशन डिफरेंट दे रखी होगी। ये आंसर है मेरा, ठीक है। इसमें कंडीशन दे रखी है वाई वन मेरा वन है, यहाँ मेरा, अच्छा यहाँ भी सेम ही दे रखा है, वाई वन वन है। एक सेकंड, यहाँ भी सेम दे रखा है ना, सीधा क्वेश्चन आंसर टेपते यार इसमें तो। बताओ यार कोई नया क्वेश्चन भी नहीं दे सकते मेंस, क्यों बार बार सॉल्व करूँ मैं इस क्वेश्चन को, वो भी same question. This is the answer, right. तो मुझसे पूछा है वाई ऑफ हाफ, इस बार बस वाई ऑफ हाफ पूछा है, तो ये एक डिफरेंस है। इसका आंसर कितना आ जाएगा यार, हाफ की जगह हाफ का स्क्वायर फोर, तो वन अपॉन सिक्सटीन, और यहाँ आ जाएगा three into four into one by four, right. तो प्लस थ्री, थ्री को मैं क्या लिख सकता हूँ यार, forty eight upon sixteen plus one upon sixteen which equals forty nine upon sixteen. I guess ये एक ऑप्शन दे रखा होगा, हाँ, C is the correct answer. बढ़ते यार अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अब सॉल्व करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर थर्टी। मुझे दे रखा है एक function such that functional equation आ गई मेरी f x y is equal to f x into f y for all x y belongs to zero to one. और एक और बात दे रखी है कि एफ ऑफ जीरो मेरा शून्य नहीं है, मेरा वाई एक फंक्शन है y of x, it satisfies the differential equation कि अगर मैं वाई को डिफरेंशिएट करूं तो मुझे अपना एफ एक्स मिल जाएगा, इसी एफ की बात हो रही है। फिर मुझे दे रखा है कि वाई ज़ीरो मेरा वन के बराबर है, तो वाई वन बाई फोर और वाई थ्री बाई फोर को ऐड करूंगा तो मेरे को कितना मिलेगा। तो सबसे पहले यार मुझे अपना एफ निकालना पड़ेगा, मेरे पास एफ भी नहीं है, फिर वाई भी निकालना पड़ेगा, फिर अपना कांस्टेंट एलिमिनेट करना पड़ेगा और फिर आंसर निकालना पड़ेगा, राइट। तो मुझे जो बातें दे रखी है एक बार देखते हैं। एफ एक्स वाई मुझे दे रखा है f x into f y के बराबर। एक बार यार x is equal to zero और y is equal to zero दोनों जीरो पुट कर दो, तो यहाँ से तुम्हें मिल गया f of zero is equal to f of zero का होल स्क्वायर, क्योंकि दोनों बार आ रहा है कितना f of zero into f of zero. तो इससे या तो मेरे को एफ ऑफ जीरो शून्य मिलता है या फिर मिलता है एफ ऑफ जीरो वन के बराबर। क्लियरली यार ये वन के बराबर ही है, क्योंकि जीरो तो मुझे क्वेश्चन में दे रखा है कि नहीं है। अब क्या करो यार, उसी सेम इक्वेशन में x is equal to y is equal to one डाल दो, तो f of one is equal to कितना आ जाएगा मेरा f of one into f of one. यहाँ से अगेन एफ ऑफ वन की दो वैल्यू आती है, या तो एफ ऑफ वन मेरा वन के बराबर है या एफ ऑफ वन मेरा किसके बराबर है, जीरो के बराबर है। अब क्या ये एफ ऑफ वन जीरो के बराबर होगा या वन के बराबर होगा, ये चीज़ तो यार देखने वाली है। एक काम हम क्या कर सकते हैं यार, या तो हम देखो अगर मैं उस इसी इक्वेशन में अपनी y को वन डाल दूं तो मुझे आंसर अपना क्या मिल जाएगा यार, f of x is equal to यहाँ मिल जाएगा देखो एफ ऑफ एक्स, ठीक है। या तो मैं x को जीरो डाल सकता हूँ, वो बेटर रहेगा एक्चुअली। मैंने y को एक को जीरो डालते हैं, मैंने दोनों को जीरो डाला था ना। अब क्या करते हैं, किसी एक को जीरो डालते हैं, तो क्योंकि मेरे को एफ ऑफ जीरो की वैल्यू पता है, तो अगर एक को भी जीरो डालोगे यहाँ आ जाएगा f of zero is equal to वहाँ कितना आ जाएगा, एक्स को जीरो डाला है मैंने या वाई को, तो आ गया f of x into f of zero. तुम्हें पता है एफ ऑफ जीरो वन के बराबर है। बहुत तगड़ा आंसर आ गया यार, इसकी ज़रूरत नहीं थी एक्चुअली, इसको काटो। यहाँ देखो एफ ऑफ जीरो कट गया, वन है, तो मुझे क्लियरली फंक्शन ही मिल गया अपना। ओ भाई साहब, it is a constant function, f x is equal to one, that's it. तो अब मुझे अपनी क्वेश्चन में क्या दे रखा है कि d y by d x मुझे दे रखा है एफ एक्स के बराबर, यानी कि वन। बहुत ज़्यादा सिंपल, वाई कितना आ गया मेरा, दोनों साइड इंटीग्रेशन कर दो, d y is equal to d x, तो y is equal to x plus c. अब मुझे दे रखा है वाई जीरो वन है, तो वाई जीरो की वैल्यू कितनी है, सी, सी की वैल्यू वन है, तो मेरा फंक्शन मुझे मिल गया y is equal to x plus one के बराबर। मुझसे पूछा है y of one by four, तो उसकी वैल्यू कितनी होगी यार, y of one by four की वैल्यू होगी one plus one by four, ठीक है।
और y of three by four की वैल्यू अगेन होगी यार मेरी कितनी, one plus three by four. दोनों को ऐड कर दो तो आंसर कितना मिलेगा, यहाँ से मिल गया टू, यहाँ से भी मिल गया मेरे को टू, टू या फिर one, one by four plus three by four one, तो टोटल आंसर आ गया मेरा थ्री के बराबर। तो B is the correct answer. बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अब करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन को solve. y is equal to y x, ये हमारा सॉल्यूशन है Differential Equation का, एक्स स्क्वायर प्लस वन का whole square d y by d x plus two x x square plus one y is equal to one such that y of zero zero है। अब मुझे दे रखा है अगर root a y one pi by thirty two है तो ए की वैल्यू बताओ। अगेन यार मेरी बहुत ज़्यादा कॉमन क्या है मेरी लीनियर Differential Equation, तो इसको ऐसे लिख दो d y by d x plus two x divided by x square plus one, क्योंकि देखो एक ऑलरेडी था, स्क्वायर से डिवाइड करोगे नीचे एक बचेगा, इंटू वाई, तो p times y is equal to q, और क्यू है वन प्लस एक्स स्क्वायर का मेरा होल स्क्वायर। तो इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालो सबसे पहले, तो वो कितना निकल जाएगा e raise to power p d x, यानी कि two x upon x square plus one d x. अब इसको कैसे सॉल्व करेगी, अगर इसमें मैं एक्स स्क्वायर प्लस वन को टी पुट कर दूं तो अपने आप टू एक्स डी एक्स मेरा डी टी बन जाएगा। तो basically this becomes e raise to power d t by t. वैसे मैं लगा डायरेक्ट कर सकता था, मेरा आंसर आया था e raise to power log t, यानी कि टी, और टी की जगह वापस से कितना आ जाता है यार x square plus one, which is the integrating factor. तो आंसर कितना आएगा मेरा यार, y times integrating factor is equal to integration integrating factor into q, और क्यू मेरा कितना है, इसी की चीज़ का होल स्क्वायर है, तो होल स्क्वायर में से एक कट जाएगा यार वैल्यू, सिर्फ one one upon one plus x square बचा, जिसकी इंटीग्रेशन स्टैंडर्ड इंटीग्रल्स में आती है, जो होती है हमारी tan inverse x plus a constant. तो इसकी वैल्यू कितनी है, y into x square plus one के बराबर, राइट। अब इस कांस्टेंट को हटाना है, मुझे दे रखा है वाई जीरो जीरो के बराबर है, तो चलो एक्स की जगह जीरो डालते हैं, तो वाई इंटू यहाँ आ गया वन, एक्स की जगह जीरो डाला, जीरो प्लस सी, और ये मेरे को कितना दे रखा है जीरो, तो सी जीरो आ गया, बहुत ही बढ़िया। तो मेरा जो सिर्फ फंक्शन है वो हो गया y is equal to tan inverse x upon one plus x square. मैंने कुछ नहीं किया यार, मैंने बस वन प्लस एक्स स्क्वायर को यहाँ से नीचे ले गया। अब मुझसे पूछा क्या गया यार, मुझसे y of one into root a, basically ये रूट ए इधर नीचे आ जाएगा अगर यहाँ से काटेंगे, तो y of वन पूछा गया मुझसे। Y of वन की वैल्यू कितनी होगी यार, x की जगह वन डाल दो तुम, तो tan inverse one is what, pi by four, I am writing it directly, into one upon कितना, वन स्क्वायर, तो वन। तो मेरा आंसर कितना आ गया यार यहाँ से, pi upon two into four कितना यार, एट। तो ये तो मेरा वाई वन है, बट इसकी वैल्यू किसके बराबर है यार, इसकी वैल्यू है pi by thirty two root a के बराबर। तो मुझे ए की वैल्यू निकालनी है, तो इन दोनों को बस क्या करो, इक्वेट करो, पाई को काटो, पाई को काटो, एट को काटो, यहाँ बचा फोर। तो मेरा आंसर कितना आ जाएगा यार, फोर रूट ए की वैल्यू वन है, रूट ए की वैल्यू है वन बाय फोर, तो ए की वैल्यू कितनी हो गई यार, वन बाय सिक्सटीन। ऐसा ऑप्शन दे रखा है यार कहीं पे भी, हाँ, C is the correct answer. बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ।
अब सॉल्व करते हैं अपना question number 32। Given that the slope of tangent to a curve y is equal to yx at any point x comma y is 2y divided by x square. If the curve passes through the center of this circle, then its equation is, basically यार ये center of the circle दे दिया, एक coordinate pair होगा, वो भी हम निकाल लेंगे, पहले उसी को निकाल लेते हैं यार। ये कितना है, x square minus two x plus one minus one, ठीक है, plus y square minus two y plus one minus one, मैं ऐड सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ, इज इक्वल टू जीरो। तो ये कितना हो गया और ये कितना हो गया और ये वन और वन उधर जाके टू हो गया, तो x माइनस वन का whole square plus y minus one का whole square is equal to two. फर्क नहीं पड़ता इससे क्योंकि सेंटर मेरे को मेरा मिल गया है वन कॉमा वन। तो the curve passes through one comma one, basically ये दे रखा था। अब मुझे दे रखा है कि स्लोप ऑफ टेंजेंट की value two y by x square. ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है यार, सिर्फ तुम्हें d y by d x को इक्वेट करना है कितना, two y divided by x square से। यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा यार कि d y divided by y की इंटीग्रेशन कितनी हो जाएगी, two by two d x by x square के बराबर, राइट। ये तो सीधा आ गया कितना मेरा यार, लॉग वाई के बराबर, और ये कितना आ गया माइनस टू बाय एक्स के बराबर, प्लस एक कांस्टेंट भी यार तुम ले ही लो, ठीक है। तो यहाँ से तुम्हें अपना वाई मिल जाएगा क्या, वाई की वैल्यू है e raise to power minus two by x plus c, मतलब e raise to power c अलग से भी तुम इसको ऐसे लिख सकते हो, और e raise to power c अपने आप में एक कांस्टेंट है तो तुम लिख सकते हो कितना, इसको तुम बना दो k times, where k is a constant जो हमें नहीं पता। अब मुझे पता है कि ये कर्व पास कर रहा है वन कॉमा वन से, तो y और x दोनों की जगह डाल दो वन, तो one is equal to k times e raise to power minus two. तो k की वैल्यू कितनी आ गई यार, यहाँ से ई स्क्वायर आ गया ना यहाँ से, तो k is equal to e square. तो मेरा जो कर्व की इक्वेशन है वो कितनी बनी, y is equal to कितना, e square into e raise to power minus two by x. मैं कॉमन ले सकता हूँ पर रहने दो। अब मुझे क्या निकालना है यार, मुझे निकालनी थी इसकी अच्छा इक्वेशन, हाँ तो ये इक्वेशन सही तो है, अच्छा इन टर्म्स में दे रखी है, ओ तो वो चीज़ करनी पड़ेगी, अब हमें थोड़ा सॉल्व करना पड़ेगा इसको। मतलब कैसे सॉल्व होगा यार, काफ़ी सिंपल है, तुम वैसे सीधा इस चीज़ को उठा सकते हो यार यहाँ पे, बट या तो क्या करो, तुम एक चीज़ कर सकते हो, तुम लिख सकते हो y is equal to e की पावर कॉमन लो तो two one minus one by x, समझ आ रहा है, या फिर तुम लिख सकते हो e raise to power two x minus one divided by x. अब ये है y is equal to this thing, तो अगर मैं दोनों साइड्स लॉग ले लूँ तो मेरे पास आ जाएगा log y is equal to what, यहाँ आ जाएगा मेरा two x minus one upon x. तो यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ यार कि मेरा x into log of y की वैल्यू कितनी है, two times x minus one के बराबर। क्या ये दे रखा है ऑप्शन यार, x log y two times x minus one, ठीक है। तो मेरा जो d है, d is the correct answer. बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो ये क्वेश्चन नंबर वन मेरा क्या है, ये बेसिकली यार वो दे रखा है मुझे, इंटीजर टाइप क्वेश्चंस पे हम आ चुके हैं। अब मेरे एक और दो इंटीजर टाइप क्वेश्चन बचे, उसके बाद हमारा Differential Equation समाप्त हो जाएगा। तो हमारा एंटायर कैलकुलस, ठीक है, विल बी फिनिश्ड, ठीक है, खत्म, tata bye bye good bye. <laughs> इस कैलकुलस का। One plus x d y by d x is equal to this thing. अब यार ये तो बहुत सिंपल है, वाई टू दे रखा है जीरो, वाई थ्री बताओ। C B S E level question of linear differential equations. तो I am given कि one plus x into d y divided by d x is equal to one plus x square plus y minus three. ये बेवकूफ़ बनाने के लिए ब्रैकेट में कोई फ़ायदा नहीं है इस चीज़ का, राइट। अब क्या करो, हर जगह ये चीज़ डिवाइड कर दो वन प्लस एक्स, तो मेरा आ जाएगा d y by d x is equal to, यहाँ ये वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर है, ठीक है, तो ये सिर्फ बचा वन प्लस एक्स। फिर एक और चीज़ भी थी, ये थ्री भी था, तो प्लस मेरा आ जाएगा y upon one plus x minus three upon one plus x, इसको अलग से ही लिखो। अब इस इक्वेशन को फर्दर क्या लिख सकते हो तुम यार, ये देखो d y by d x plus p times, ये पी है, p times y is equal to q, और क्यू है one plus x minus three upon one plus x. समझ आ रहा है तुम्हें? तो मेरा इंटीग्रेटिंग, ये तो पी है, ये पूरा क्यू है, I F मेरा कितना निकल जाएगा यार यहाँ से, अगर ये पी है और ये क्यू है, वो हो जाएगा e raise to power minus d x upon one plus x. काफ़ी सिंपल इंटीग्रेशन, कितनी आ गई e raise to power minus log one plus x, या फिर log one plus x raise to power minus one, तो आंसर आ गया one upon one plus x. तो ये आ गया मेरा इंटीग्रेटिंग फैक्टर। तो सॉल्यूशन ऑफ differential equation कितना बना, y into integrating factor is equal to कितना यार, integration of integrating factor into q. Q कितना यार मेरा, यहाँ से है one plus x minus three upon one plus x, ये पूरा लिखना ज़रूरी है। डी एक्स, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करोगे तो वन मिल जाएगा, इसके साथ करोगे तो कुछ और मिल जाएगा। तो यहाँ कितना मिला पूरा देख लेते हैं, one minus three divided by one plus x का होल स्क्वायर डी एक्स। यहाँ कितना आ रहा है, y upon one plus x, right. इसको पूरा और सॉल्व करो तुम्हारे पास कितना आ जाएगा, y upon one plus x is equal to इसकी इंटीग्रेशन एक्स और इसकी plus three upon one plus x, right. अब एक कांस्टेंट भी आएगा मेरा, कुछ कंडीशन दे रखी है, मुझे दे रखा है वाई टू जीरो है, तो एक्स को टू डालो वाई जीरो आ जाएगा, वाई की जगह जीरो डाल दिया तो zero is equal to two plus three upon one plus two यानी कि three plus a constant, this is nothing but one. तो सी की वैल्यू यहाँ से कितनी आ गई यार, two plus one three minus three, c is equal to minus three. तो जो मेरे को कर्व मिला है, कर्व को अब मैं डायरेक्टली लिखता हूँ यार इस इक्वेशन से, वन प्लस एक्स को वहाँ मल्टीप्लाई कर दूंगा, curve is equal to x into one plus x, right. फिर प्लस थ्री आ जाएगा, प्लस कितना, सी कितना है, minus three times one plus x, ठीक है। इसको और खोल लो यार, थ्री माइनस थ्री मेरा कट जाएगा, तो बेसिकली सिर्फ बचेगा माइनस थ्री एक्स। तो x one plus x minus three x, और सॉल्व कर सकते हैं वैसे तो इसको यार, ये है कितना है, x plus x square minus three x, तो it is x square minus two x. तो मेरा एफ एक्स आ गया x square minus two x के बराबर, राइट। अब मुझे निकालना क्या है यार, मेरा वाई ऑफ थ्री, तो बस एक्स की जगह थ्री डाल दो, तुम्हारा काम खत्म हो जाएगा। तो y of three is equal to three का square nine minus two into three six, यानी कि आंसर आ गया मेरा थ्री।
तो इसका आंसर है मेरा थ्री। तो अब करते हैं अपना लास्ट क्वेश्चन जो है इंटीजर टाइप क्वेश्चन। अब सॉल्व करते हैं अपना question number two of integer type. ये दूसरा भी है यार, बेसिकली ये आया नहीं होगा क्योंकि इसमें फाइंड द differential equation निकालनी इंटीजर नहीं है, बट जिस भी किताब से मतलब ये क्वेश्चन निकाला है मैंने, इसको सॉल्व तो कर ही लेते हैं। मुझे निकालना है find the differential equation of all the parabolas whose axis are parallel to y axis. ऐसे कौन से पैराबोला आते हैं, इसमें तुम्हें सिर्फ आनी चाहिए अपना पैराबोला की बातें। बेसिकली मुझसे पूछा है जिसकी axis parallel to y axis हो, ठीक है। तो जितने भी ऐसे पैराबोला हो गए मेरे, मान लो ये एक पैराबोला है या ये एक पैराबोला है, ये एक पैराबोला है, जितने भी पैराबोला है इनकी जो मेरी एक्सिस होती है वो भी, वो भी बना ही देते हैं यार। एक्सिस बनाने में तो क्या ही जा रहा है यार मेरा, ठीक है। तो एक तो बढ़िया सी एक्सिस बनाएगी यार, अब, अब ना घटिया एक्सिस नहीं बनाएंगे हम, हम बढ़िया एक्सिस बनाएंगे। धीरे धीरे रब करके बीच वाला पार्ट, वो भी छोटे वाला इरेजर से, ठीक है, बिल्कुल बढ़िया एक्सिस बनाएगी आज तो हम, बढ़िया, ठीक है। तो this is the axis of the parabola, right. तो इसका मतलब देखो, जिसकी एक्सिस पैरेलल हो वाई एक्सिस से, ऐसे सारे पैराबोलास की इक्वेशन क्या होती है, जो भी अपवर्ड फेसिंग होते हैं या डाउनवर्ड फेसिंग भी हो सकता है यार यहाँ पे, but axis parallel to y axis, ऐसे सारे पैराबोलास की इक्वेशन होती है y is equal to a x square plus b x plus c, हमारी quadratic equation which has one two and three variables. तो अगर तीन आर्बिटरी कॉन्स्टेंट्स है बेसिकली, वेरिएबल्स नहीं, तो ये हम तीन बार इसको डिफरेंशिएट करेंगे और ऑर्डर हमारा तीन आना चाहिए। तो ख़त्म क्वेश्चन है यार, कितना ज़्यादा। वाई डैश निकालो, कितना आ गया two a x plus b. Y double dash निकालो यार, कितना आ गया टू ए। एक और बार डिफरेंशिएट कर सकते हैं हम, तो फिर निकालो यार अपना कितना यार, y of triple dash is equal to zero. तो दिस इज द इक्वेशन, और मैं इसकी जगह लिख सकता हूँ क्या, d cube y by d x square is equal to zero is the equation of all parabolas, family of parabolas whose axis is parallel to y axis. तो इसी के साथ यार हमारा Differential Equation हो जाता है समाप्त, हमारा पूरा कैलकुलस हो जाता है JEE Mains का 2019 और 2020 का बिल्कुल समाप्त। तुमसे मिलते हैं यार अगली वीडियो में किसी दूसरे यूनिट के साथ, प्रोबेबली वेक्टर और थ्री डी के साथ। तो बाय बाय।